Hey guys, what's up? I hope all of you are doing fine. This is your NV sir and today we are going to do one shot of statistics. ठीक है, तो यार डेफिनेटली JEE Main के लिए this is one of the most important topic जिसको आज हम कवर करने वाले हैं। तो डेफिनेटली मतलब यहाँ पे एक क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर JEE Main की बात करें तो अब आपको I think idea लग ही गया होगा, है ना। हमारा फेब और मार्च अटेम्प्ट जो है वो अभी अभी हमने ख़त्म किया है, तो डेफिनेटली यार आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे आइडिया तो लग ही गया होगा कि भाई एक क्वेश्चन आता ही है। ठीक है, तो अगर मैं वेटेज की बात करूँ तो JEE Main में ऑन एन एवरेज आप मान सकते हो कि भाई एक क्वेश्चन तो आता ही है। हालांकि यहाँ पे मार्च अटेम्प्ट में एक शिफ्ट था जिसमें मतलब क्वेश्चन आया नहीं था, है ना, मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर धोखाधड़ी भी हो जाती है। I think seventeenth of March वाला जो शिफ्ट वन uh, था उसमें क्वेश्चन नहीं आया था। बाकी हर एक शिफ्ट में आपको कंसिस्टेंटली एक क्वेश्चन यहाँ पे statistics का डेफिनेटली uh, आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो एक क्वेश्चन आप ऑन एन एवरेज मान के चलो कि आपके शिफ्ट में आएगा ही आएगा statistics का। तो इसको मास्टर करना यार बहुत ज़रूरी है, इसमें बहुत ज़्यादा थ्योरी है नहीं, है ना। तो I think पंद्रह से बीस मिनट में हम इसकी थ्योरी कंप्लीट कर देंगे एंड उसके बाद मैं आपको क्वेश्चंस करा दूंगा सारे के सारे, है ना, जो फेब अटेम्प्ट में भी आए थे, जो मार्च में भी है, ट्वेंटी ट्वेंटी के भी जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको भी आज हम करेंगे एंड uh, कुछ यहाँ पे ट्वेंटी नाइनटीन के भी क्वेश्चन हम ले लेंगे। ठीक है, तो ओवरऑल मतलब ढेर सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अपने को सॉल्व करने हैं। एंड बेसिकली आज के लेक्चर की अच्छी बात यह है कि जितने भी क्वेश्चंस आते हैं उसको मैंने डिवाइड कर दिया अलग अलग टाइप्स में, है ना। तो पांच बेसिकली टाइप के क्वेश्चन होते हैं जिसको हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले। तो each and every question we will not solve, but definitely जो इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन है जो JEE Main के लिए आते ही आते हैं, श्योर शॉर्ट क्वेश्चंस आप बोल सकते हो या इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस आप बोल सकते हो, उसको सॉल्व करना बहुत जरूरी है। ठीक है, डेटा चेंज कर देंगे, वैल्यू चेंज कर देंगे, बट जो टाइप ऑफ क्वेश्चन है वो तो सेम ही रहेगा ना, उसमें क्या ही चेंज कर लेंगे वो। तो इसीलिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत ही लिमिटेड है। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी और जल्दी से तो थ्योरी कवर करते हैं और थ्योरी के बाद सीधा क्वेश्चंस पे आ जाएंगे। ठीक है, तो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि यार if everybody is present, एक बार लाइक का बटन दबा देना अगर आप ऑलरेडी आ चुके हो तो, एंड डेफिनेटली इसको शेयर भी कर दो। ठीक है, this is one shot series and बहुत सारे वन शॉट्स मैं ऑलरेडी आपके लिए ले चुका हूँ, है ना। कॉम्प्लेक्स नंबर हो या बाइनोमियल हो, पीएनसी हो, बहुत सारे वन शॉट्स हम यहाँ पे कवर कर भी चुके हैं। इलेवेंथ के जितने भी चैप्टर्स है मोस्टली आपको हर एक चैप्टर का आ, कोई ना कोई वन शॉट वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, कुछ वीडियोस यहाँ पे स्पेशल क्लास में भी है, तो डेफिनेटली आप एक बार स्पेशल क्लासेस को भी डेफिनेटली एक्सप्लोर करना। ठीक है, जैसे कॉम्प्लेक्स नंबर का वन शॉट हमने स्पेशल क्लास में किया था, कुछ वन शॉट्स जो है वो यूट्यूब पे भी है। ठीक है, तो इनफैक्ट statistics का भी वन शॉट हमने बहुत टाइम पहले I think दिसंबर में अप्रॉक्सीमेटली दिसंबर के आसपास I think दिसंबर में हमने वन शॉट किया था statistics का। ठीक है, बट अगर अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं है तो यार डेफिनेटली एक बार फिर से रिवाइज कर लेंगे, उसमें कोई टेंशन नहीं है। बट अगले अटेम्प्ट में आपको डेफिनेटली मचाना है। ठीक है, बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लो। statistics एक ऐसा चैप्टर है जिसमें एक क्वेश्चन आता ही आता है, तो डेफिनेटली आपसे वो क्वेश्चन हो जाना चाहिए, है ना। इनफैक्ट आपको ढूंढ ढूंढ के वो वाले क्वेश्चंस निकाल निकाल के सॉल्व करने हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करें। यस, इसमें देखो बहुत सारे शॉर्टकट्स भी है, है ना। अभी तो कोई चैट में लिख रहा कि सर शॉर्टकट बता दो कुछ, क्योंकि यार statistics के क्वेश्चंस थोड़े लेंदी आते हैं, है ना। अगर आप ओवरऑल देखोगे तो थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन होता है, तो आई विल रिकमेंड यू कि आप राउंड टू में कर सकते हो, है ना। राउंड वन में तो आप मीडियम और ईजी वाले क्वेश्चन ही करोगे, जो डिफिकल्ट वाले क्वेश्चन है उसको आप नेक्स्ट राउंड में एक्चुअली कर सकते हो, ठीक है। बट यहाँ पे आई थिंक दो से तीन शॉर्टकट भी है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, बट हाँ दो तीन शॉर्टकट है जो मैं डेफिनेटली आपको रिकमेंड करूंगा। अगर उस पर क्वेश्चन आता है तो आपसे मतलब विद इन थर्टी सेकेंड्स हो जाएगा, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है, मतलब मैंने आपको बोला ना, मैं आपको पांच टाइप के क्वेश्चन एक्चुअली सॉल्व कराने वाला हूँ, टाइप वन टू थ्री फोर फाइव, सारे के सारे टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं उसको हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो आज की क्लास का फोकस वही होगा कि अलग अलग टाइप के क्वेश्चन हम करें। बहुत सारे क्वेश्चन तो यार रिपीटेशन ही है, है ना, एक ही टाइप के क्वेश्चन बार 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 JEE Main में आते रहते हैं। तो अब एक ही टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन करके आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा, समझ रहे हो। एक ही टाइप का मान लो बहुत सारे क्वेश्चन है कि अगर हमने मीन को इंक्रीज कर दिया तो स्टैंडर्ड डेविएशन का क्या होगा, मीन को इंक्रीज कर दिया तो वेरिएशन का क्या होगा, है ना। तो इस तरह के जो रिपीटेटिव क्वेश्चन है उस पर हमारा आज का फोकस नहीं होगा। आज का फोकस होगा कि यार हम वेराइटी को कवर करें कि अलग अलग कौन कौन से टाइप के क्वेश्चन आते हैं उसको हम कैसे यहाँ पे क्रैक कर सकते हैं। That will be the focus of today's class, ठीक है। तो डेफिनेटली स्टार्ट करते हैं। शॉर्टकट्स जितने भी मुझे आते हैं डेफिनेटली मैं आपको बता दूंगा। तो आज की क्लास में अप्रॉक्सीमेटली लाइक दो से तीन शॉर्टकट डेफिनेटली आपको मिल जाएंगे by the end of the class, ठीक है। तो बिफोर वी स्टार्ट, अगर किसी ने डिस्कॉर्ड टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो डेफिनेटली आप उसको भी ज्वाइन कर लेना, ठीक है। यहाँ पे आपको notes और रेगुलर अपडेट सारे के सारे मिल जाएंगे, तो डेफिनेटली इसको ज्वाइन कर लेना। And apart from that live daily dot me slash JEE, ये आपको पता होना चाहिए कि यार this is the digital video book, okay. तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे हर एक चैप्टर के notes एंड uh, बहुत सारे LECTURES भी हमने कंप्लीट कंप्लीट LECTURES भी यहाँ पे डेफिनेटली uh, यहाँ पे आपको पूरे वीडियोस मिल जाएंगे, recorded videos are also there, उसके कॉरस्पॉन्डिंग notes भी है, तो एवरीथिंग इज देयर, ठीक है। तो अगर आप JEE Main और JEE Advanced के लिए फोकस्ड हो तो डेफिनेटली आप इस कंटेंट को यूज करके अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। उसके अलावा अनअकैडमी प्लस और अनअकैडमी ICONIC subscription पे अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो वहां पे अभी JEE Advanced का बैच भी स्टार्ट हो चुका है और JEE Main का जो बैच है, अगर आप अप्रैल की तैयारी कर रहे हो मान लो या मई अटेम्प्ट के लिए तैयारी कर रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ पे JEE Main के लिए भी एक ऑल स्टार बैच करके है जो स्टार्ट होने वाला है ट्वेंटी थर्ड मार्च से, मतलब आई थिंक आज ट्वेंटी फर्स्ट है तो दो तीन दिन बाद आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो डेफिनेटली आप उसमें भी ज्वाइन कर सकते हो। All star batch is for JEE Main. JEE Advance का अलग से आपका क्रैश कोर्स चल रहा है, है ना, उसकी टाइमिंग आपको पता है, आज सुबह भी उसकी एक क्लास थी ग्यारह से एक बजे, दो घंटे की क्लास होती है। एडवांस लेवल की प्रिपरेशन हम वहां पे ऑलरेडी हमने स्टार्ट कर दिया, इनफैक्ट हमने फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद ही उसको स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो मेन और एडवांस दोनों का कोर्स चल रहा है। एंड Unacademy ने अभी एक रिसेंटली ऑफर भी लॉन्च किया है जिसमें मतलब बेसिकली अगर आप तीन मंथ का subscription परचेज करते हो तो एक महीना आपको फ्री मिलता है, ठीक है। तो डेफिनेटली यार इसको आप, इसका भी बेनिफिट आप उठा सकते हो। So the code is NV live, इसको यूज करोगे तो बेसिकली आपको यहाँ पे जो रेगुलर डिस्काउंट मिलता है वो तो मिलेगा ही, उसके अलावा यहाँ पे आप तीन महीने का अगर खरीदते हो तो वन मंथ इज फ्री, ठीक है। तो आई आई होप कि मतलब दिस इज क्लियर। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यार थ्योरी जो है उसको कंप्लीट कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, अप्रॉक्सीमेटली लाइक 15 टू 20 मिनट्स में हमारा पूरा थ्योरी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यार statistics में जो काम काम की चीज़ें वो मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, तो तीन टाइप के होते हैं, one is mean, median and mode, ठीक है। इसको हमें डिटेल में पढ़ना है। आई थिंक अप्रॉक्सीमेट आइडिया तो आपको ऑलरेडी होगा ही कि मीन क्या होता है, मीडियन क्या होता है, मोड क्या होता है, ये सब तो बचपन की बातें है ही, ठीक है। तो बचपन की बातें तो आपको पता ही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मीन का मतलब होता है एवरेज। तो अगर आपके पास कुछ कुछ ऑब्जर्वेशंस है, अगर मैं आपसे पूछूंगा कि भाई इसका मीन निकालो तो आप कैसे निकालोगे बताओ, इसका आंसर कोई बता सकता है क्या चैट में? यस, अगर मुझे मीन फाइंड आउट करना है तो मीन का सिंबल, बेसिकली सिंबल आप यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हो इसको, इसका जो सिंबल होता है मीन का, दैट इज आइदर म्यू, इसको म्यू से रिप्रेजेंट कर सकते हो या एक्स बार से रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है, म्यू और एक्स बार। और मीन निकालते कैसे, sum of observations divided by number of observations करना पड़ेगा। तो अगर आपको मीन कैलकुलेट करना है, है ना, तो आपको ऐसा करना पड़ेगा 92 plus 96 plus 104 plus 101 plus 105 plus 99 plus 97 plus 108, है ना। अब बहुत सारे लोग यहीं से काफ़ी बोर हो गए कि सर इतना कौन करेगा, है ना। तो सच सच बताना, मतलब कितने सारे लोग मतलब ऑलरेडी मतलब बोर होना स्टार्ट हो गए। तो sum of observations divided by number of observations, तो टोटल यहाँ पे ऑब्जर्वेशंस कितने हैं, चार और चार आठ। तो यहाँ से इसको आप कैलकुलेट करके मीन का वैल्यू निकालोगे, 100.25 आ रहा है। लेकिन यार ये मेथड तो काफ़ी बेकार मेथड है, ठीक है। तो ये मेथड एक्चुअली हम बहुत रेयरली यूज करते हैं। तो सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस आप करने बैठोगे तो कितना टाइम लगेगा यार, इन सबको ऐड करना है, है ना। इन सबको ऐड करते करते तो मतलब शाम हो जाएगी, वो बहुत लेंदी प्रोसेस है और वैसे भी मतलब मन ही नहीं करता है इसको ऐड करने का। तो इसके लिए एक शॉर्टकट होता है। इसके लिए शॉर्टकट क्या होता है, शॉर्टकट बेसिकली वैलिड तब होगा अगर सारे के सारे जो नंबर है वो एक नंबर के अराउंड कॉन्सेंट्रेटेड है। मतलब ये सारे के सारे नंबर्स अगर आप ध्यान से देखोगे तो सारे हंड्रेड के आसपास है, ठीक है। सारे अगर हंड्रेड के आसपास है तो बेसिकली आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे एक शॉर्टकट यूज कर सकते हो। तो देखो इसको ध्यान से समझ लो, एक ही एग्जांपल में आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपको मीन कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे अज्यूम कर रहा हूँ कि मेरा जो मीन है, कोई भी आप अज्यूम कर सकते हो, ठीक है। तो लेट अस अज्यूम कि हमारा जो मीन है दैट इज हंड्रेड। आप कोई भी एक नंबर अज्यूम कर सकते हो, दैट इज योर चॉइस। आप हंड्रेड भी ले सकते हो, आप नाइन्टी भी ले सकते हो, कुछ भी एक नंबर हम यहाँ पे अज्यूम कर सकते हैं। बेसिकली मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे जितने भी ऑब्जर्वेशंस है वो सारे हंड्रेड के आसपास के है, तो मैंने हंड्रेड अज्यूम कर लिया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, आप यहाँ पे देखो कि 92 जो है वो 100 से कितना कम है, 92 is eight less than 100, तो आप यहाँ पे लिखोगे माइनस एट, समझ गए? यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, माइनस एट। 96 जो है वो 100 से कितना कम है, अगेन ये कम है तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा माइनस फोर। हंड्रेड एंड फोर जो है वो 100 से ज्यादा है, और कितना ज्यादा है तो प्लस फोर आएगा, यहाँ पे प्लस वन आएगा, यहाँ पे प्लस फाइव आएगा, समझ गए ना? यहाँ पे माइनस वन आएगा, यहाँ पे माइनस थ्री आएगा और यहाँ पे प्लस एट आएगा। अब ये जो ऊपर वाले नंबर्स है उनका मीन ले लो और इसमें ऐड कर दो, that is the shortcut. Shortcut समझ में आ गया? ये जो ऊपर वाले नंबर्स है उनका मीन ले लो और आप यहाँ पे ऐड कर दो, तो ऊपर वाले जो नंबर्स है उनका मीन कितना आएगा, ये जो ऊपर वाले नंबर्स है उन उनमें आप लगा दो sum of observations divided by number of observations, तो इसका सम करोगे तो माइनस एट और प्लस एट तो कैंसिल हो गया, ठीक है, माइनस फोर प्लस फोर भी कैंसिल हो गया, यहाँ पे माइनस वन प्लस वन भी कैंसिल हो गया, तो सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस आ जाएगा टू और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आ जाएंगे एट, तो ये अल्टीमेटली आंसर आएगा hundred plus one by four, मतलब हंड्रेड पॉइंट टू फाइव। तो ये सिंपल है कि नहीं, ठीक है। तो इस तरह से आप बेसिकली यहाँ पे शॉर्टकट यूज करके मीन फाइंड आउट कर सकते हो if all the numbers are around one number, है ना। यहाँ पे हंड्रेड लो या नाइनटी लो, आपका आंसर सेम आएगा, ठीक है। सेम प्रोसेस आप रिपीट कर सकते हो by assuming some other number, ninety, ninety five कुछ भी आप एक लेके यहाँ पे ट्राई करोगे, आपका आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। So you can assume any one number और उस नंबर में प्लस कर दो। यस, उस नंबर में आप बेसिकली क्या कर दोगे, प्लस कर दोगे। ऊपर वाले नंबर्स में आप क्या कर दो, sum of observations divided by number of observations, you will get the answer, ठीक है। तो यार ये थोड़ा मतलब सीखोगे, प्रैक्टिस करोगे तो टाइम बचेगा, अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो ऐड कर लेना, <laughs> ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पे लेकिन टाइम बचा सकते हो। ओके, मीडियन क्या होता है? मीडियन देखो, काम काम की बातें मैं आपको बता दूंगा और फिर सीधा क्वेश्चन पे आएंगे, ठीक है। तो मीडियन होता है middle number. Okay, median is nothing but जो सेंटर मोस्ट नंबर है, middle number basically, that is median. तो मीडियन याद करो, मिडल नंबर। ओके, तो सबसे पहले लेकिन जो ऑब्जर्वेशन है उनको अरेंज करना पड़ता है, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में आप उनको अरेंज करो और फिर जो भी मिडल वाला ऑब्जर्वेशन है दैट इज मीडियन। जैसे फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे नंबर्स है, अगर इनका मीडियन निकालना है तो सबसे छोटा नंबर कौन सा, 92। 92 के बाद क्या आएगा, 92 के बाद आएगा 96। ओके, 96 के बाद क्या आएगा, इसको अरेंज कर दो, ठीक है, 97 आएगा, फिर 97 के बाद 99 आएगा, इनको अरेंज कर लो। 99 के बाद 101 आ जाएगा, 101 के बाद 104, फिर 105 और फिर 108, ठीक है। तो अरेंज कर दिया। अब मिडल नंबर कौन सा है देख लो आप, तो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस 8 है। अगर 8 ऑब्जर्वेशन है, अगर इवन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस है तो दो मिडल टर्म्स आएगी ना, मिडल टर्म 2 आएगी। अगर इवन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है तो दो मिडल टर्म आएगी, उनका एवरेज ले लो बेसिकली, ठीक है। तो इसका average that will be equal to median.
तो यहाँ पे मीडियन का आंसर क्या आ जाएगा, 99 प्लस 101 डिवाइडेड बाई 2, मतलब that will be equal to 100। समझ गए ना? तो यहाँ पे 100 will be the answer, simple है। तो अगर, अगर आपके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस इवन है तो मिडल नंबर फाइंड आउट करके दो मिडल नंबर आएंगे, उनका एवरेज ले लो आप। और अगर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस ऑड है तो फिर एक ही ऑब्जर्वेशन आएगा जो मिडल टर्म होगा बेसिकली, समझ गए ना? तो यहाँ पे एक बेसिकली फॉर्मूला भी होता है, ये सब आपने बचपन में पढ़ रखा है कि if the number of observations are odd, if the number of observations are odd, मतलब इसमें फॉर्मूला याद करने का टेक्निक ऐसा है कि देखो अगर n का वैल्यू ऑड है तो आप डायरेक्टली तो उसको 2 से डिवाइड नहीं कर सकते ना, क्योंकि वो तो ऑड नंबर है, तो इसीलिए प्लस वन करके फिर डिवाइड बाई 2 करना पड़ेगा, समझ गए ना? n का वैल्यू अगर ऑड है तो क्या मैं उसको 2 से डिवाइड कर सकता हूँ? पॉसिबल ही नहीं है ना, तो इसीलिए प्लस वन करके डिवाइड बाई 2 कर दो और वो वाला ऑब्जर्वेशन ले लो, that observation n plus one by two observation will be actually your median. और अगर नंबर ऑफ टर्म्स इवन है तो फिर दो मिडल ऑब्जर्वेशन आएंगे और उसका एवरेज लेना पड़ेगा, समझ गए ना? तो यहाँ पे n जो है वो इवन है, अगर इवन है तो आप डिवाइड बाई 2 कर सकते हो, तो कर दो, तो n बाई टू आएगा और n बाई टू प्लस, अच्छा यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ है, इधर ये नहीं आएगा, एक्चुअली ये आएगा n by two plus one ऐसा आएगा, okay, n by two plus one observation आएगा, मतलब उसका नेक्स्ट ऑब्जर्वेशन आपको लेना पड़ेगा, तो वो थोड़ा चेंज कर लेना, ठीक है। n by two observation and n by two plus one observation का एवरेज ले लो, that will be your answer. अब आ जाओ मोड पे, ओके, तो मोड का मतलब होता है मोस्ट रिपीटिंग ऑब्जर्वेशन, जो भी सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है, जिसकी फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम है, है ना, बचपन आपने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा। तो यहाँ पे बताओ कि what is the answer for this question. Okay, इस क्वेश्चन में बहुत सारे नंबर्स हैं, तो you need to find out mode for all the numbers which are appearing on this particular slide. तो व्हाट इज ये, ये बेसिकली हमने स्पेशल क्लास में भी इस, इस क्वेश्चन को सॉल्व किया था, अगर आपको याद होगा तो, और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया था, इसीलिए मैंने सेम टू सेम क्वेश्चन यहाँ पे भी इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। सो व्हाट इज द आंसर, यहाँ पे आंसर 20 होगा। दिस इज ट्रोल क्वेश्चन, नहीं ट्रोल क्वेश्चन तो है बट आंसर 20 नहीं है ना। Which is the number which is appearing for maximum number of times on this particular slide. तो पूरी स्लाइड को देखना है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक बार है, ये दो बार है और ये तीन बार भी तो है। अरे ध्यान से देखो, दिख गया होगा मेरे ख्याल से, है ना। तो कौन सा वाला ऑब्जर्वेशन है जो मैक्सिमम टाइम्स रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो ये हमने स्पेशल क्लास में एक्चुअली यूज किया था और काफी इंटरेस्टिंग है यार, मजा आ गया था मतलब। ओके, तो यहाँ पे मोड आपका इज द ऑब्जर्वेशन जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है। तो 10 आ रहा है तीन बार, लेकिन 20 आ रहा है केवल दो बार, ये एक बार है और ये दो बार है, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चों को डाउट आता है कि सर अगर ये ना होता तो हम क्या करते, अगर ये ना होता तो ये भी दो बार है, ये भी दो बार है, उस केस में फिर दोनों मोड है, ठीक है। तो फिर टेन भी आंसर है, ट्वेंटी भी आंसर है। मोड का सिंपल मतलब होता है कि the observation which is repeating maximum number of times. तो मैक्सिमम टाइम्स है दोनों, वो भी दो बार, वो भी दो बार, दो से ज्यादा कुछ है नहीं, तो फिर दो दो आंसर्स भी आ सकते हैं, ठीक है। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सिंपलेस्ट डेफिनेशन पे आप फोकस करो कि जो भी सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है that is mode. Understood all of you? Yes. हाँ, और आगे बढ़ते हैं। अब देखो यार, ये आज तक मतलब JEE Main में बहुत कम बार आया है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि फ्यूचर में, क्योंकि आजकल तो कुछ भी हो रहा है ना यार, लीनियर प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो यार मीन डेविएशन कैसे छोड़ देंगे वो? ये स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं है, ये मीन डेविएशन है। अब ये मीन डेविएशन क्या होता है, I think काफी बच्चों ने तो सुना भी नहीं होगा और पढ़ा भी नहीं होगा, और अगर पढ़ा भी होगा तो भूल गए होंगे। तो दो टाइप के डेविएशन होते हैं, है ना, एक मीन डेविएशन और एक स्टैंडर्ड डेविएशन। अच्छा, ये टाइटल को इग्नोर करना, ओके। तो मीन डेविएशन क्या होता है? मीन डेविएशन मतलब जो भी ऑब्जर्वेशंस है उसमें से आप मीन को माइनस करो, मॉड ले लो, फिर उनको ऐड करो। जैसे for example let's take one two three four five, ये पांच ऑब्जर्वेशन ले लेते हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव ले लो, तो इनका मीन क्या निकल के आएगा, one two three four five, okay. इसका मीन बताना, अगर आप सबको ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन आ जाएगा, फिफ्टीन बाई फाइव कर दो तो मीन इसका कितना आ रहा है, इसका मीन आ रहा है थ्री, यस और नो, इसका मीन थ्री आ जाएगा ना, सिंपल। अब मीन डेविएशन क्या होता है, तो देखो मीन डेविएशन मतलब जो भी ऑब्जर्वेशंस है, जैसे ये पहला ऑब्जर्वेशन है, दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, और इसका मीन निकल के आ रहा है थ्री, तो हर एक ऑब्जर्वेशन में से आप मीन को माइनस करो, फिर मॉड ले लो, डेविएशंस का मॉड ले लो, ठीक है। डेविएशन क्या होता है, डेविएशन बेसिकली ये होता है, डेविएशन आप बोल सकते हो D I, D I is actually equal to X I minus mu, ठीक है। तो दिस इज डेविएशन. डेविएशन निकालो, मॉड ले लो, ऐड कर दो and divided by number of observations. मतलब बेसिकली यहाँ पे हर एक ऑब्जर्वेशन में से आपको जो मीन है उसको माइनस करना है और फिर मॉड ले लेके ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे टू माइनस थ्री आ जाएगा, फिर अगला आएगा थ्री माइनस थ्री, फिर अगला आएगा फोर माइनस थ्री, चमक गया ना, और अगला आएगा फाइव माइनस थ्री, सबका mod low and divided by total number of observations which is five. अब इसको कैलकुलेट कर लोगे तो you will get the answer, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, दो और दो चार, ओके, ये पाँच छः, तो सिक्स बाई फाइव आ जाएगा, ओके। तो ultimately the answer will be six by five. तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया क्या? मीन डेविएशन जो है वो आजकल वैसे ज़्यादा पॉपुलर है नहीं, बट मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी ये आ सकता है। JEE Main के हिसाब से आपको इसको भी ध्यान में रखना चाहिए, इसको अंडर एस्टिमेट मत करना, है ना। कल को अगर आ गया तो क्या करोगे? तो मीन डेविएशन आपको पता होना चाहिए। हर एक ऑब्जर्वेशन में से मीन को माइनस करके मॉड लेके ऐड करके divide by total number of observations. तो इसको बेसिकली हम बोलते हैं मीन डेविएशन अबाउट मीन।
अब कभी-कभी क्वेश्चन में ये भी पूछते हैं कि find out mean deviation about median, तो फिर यहाँ पे आपको मीडियन लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन में पूछा है कि मीन डेविएशन अबाउट मीडियन, तो आप यहाँ पे मीडियन को फाइंड करके सब्सटीट्यूट कर दोगे। अगर आपको क्वेश्चन में पूछा है मीन डेविएशन अबाउट मीन, तो दो टाइप के बेसिकली इसमें क्वेश्चन बन सकते हैं, ओके। एक आपको पूछ सकते हैं find out the mean deviation about mean, and दूसरा टाइप का क्वेश्चन हो सकता है find out the mean deviation about median, तो उसमें जो म्यू है वो मीडियन हो जाएगा, समझ गए ना। तो दोनों ही टाइप के क्वेश्चन बेसिकली यहाँ पे बन सकते हैं, ठीक है। उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन, तो स्टैंडर्ड डेविएशन का ये डायरेक्टली फॉर्मूला है sigma X I square upon total number of observations minus mean का स्क्वायर। ये क्या है? ये sum of observations divided by number of observation का स्क्वायर, ठीक है। तो सिग्मा एक्स आई स्क्वायर, यहां से आपका स्टैंडर्ड डेविएशन डायरेक्टली आ जाएगा। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का जो फॉर्मूला है this is the most important, है ना, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि इसी पे क्वेश्चन आ रहे हैं रिसेंटली, तो मतलब सारे के सारे क्वेश्चन स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस पे ही आ रहे हैं, ठीक है। Variance is basically standard deviation का square, variance is nothing but standard deviation का स्क्वायर कर दो, मतलब सिग्मा स्क्वायर, तो जो रूट है वो हट जाएगा, है ना। यहाँ पे जो रूट है वो बेसिकली आप हटा दो, तो दैट इज वेरिएंस, फाइन। तो वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन, अब वेरिएंस के लिए एक ऑल्टरनेट फॉर्मूला भी होता है, बट उसको हम यूज करते नहीं है, तो अगेन आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आप तो केवल सीधा डायरेक्टली ये फॉर्मूला याद कर लोगे तो आपका काम चल जाएगा, यस और नो, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये भी मतलब ज्यादा बच्चों को नहीं पता होगा शायद, एक होता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, एक होता है coefficient of variation. Coefficient of variation को हम डिफाइन कैसे करते हैं? So that is actually sigma by mu. ये सिग्मा क्या है? तो sigma is actually standard deviation, और ये म्यू क्या है? म्यू इज बेसिकली मीन, समझ गए ना। तो sigma is standard deviation, mu is basically our mean. तो स्टैंडर्ड डेविएशन को मीन से डिवाइड करो, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड कर दो, तो यहां से आपका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकल के आएगा। अब इसका काम क्या है? इसका काम यह है कि बेसिकली अगर मान लो दो सीरीज आपको गिवन है, एक ये है वन टू थ्री फोर फाइव, एक सीरीज ये है, और दूसरी सीरीज है मान लो टू फाइव नाइन और इलेवन, और मान लो यहाँ पे है एटीन, समथिंग लाइक दिस। ये एक सीरीज है, ये दूसरी सीरीज है, और ये दो सीरीज आपको गिवन है। अब दोनों सीरीज में से आपको ये बताना है कि इसमें कौन सी वाली सीरीज है जो लेस यूनिफॉर्म है या लेस स्टेबल है। तो आपको क्वेश्चन में ऐसा पूछ सकता है कि यार दोनों में से स्टेबल कौन है ज्यादा। ये ऑर्गेनिक जैसा क्वेश्चन लग रहा है, बट बट बेसिकली ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आप इसका सीवी निकालो और आप इसका भी कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालो। अब बेसिक आइडिया ये है कि जिसमें कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ज्यादा होगा, okay, greater the coefficient of variation, coefficient of variation अगर ज्यादा होगा तो वो वाली जो सीरीज होगी it will be more variable.
That particular series is more variable, है ना। मतलब दो सीक्वेंस गिवन है आपको, ये ऐसा समझ सकते हो कि एक, एक ये है, एक ये दूसरी है, दोनों में से आपको चेक करना है कि कौन ज़्यादा स्टेबल है या कौन ज़्यादा होमोजीनियस है। तो उसके लिए बेसिकली आपको सीवी निकालना पड़ेगा। अगर सीवी ज़्यादा है, सीवी का मतलब होता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। अगर कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ज़्यादा, इसका मतलब वेरिएशन ज़्यादा है, है ना। This is more variable, okay, ये ज़्यादा वेरिएबल है। ज़्यादा वेरिएबल है मतलब आप बोल सकते हो कन्वर्सली इसका उल्टा क्या हो गया, ज़्यादा वेरिएबल है मतलब लेस कंसिस्टेंट है, कंसिस्टेंट कम है, या आप बोल सकते हो लेस यूनिफॉर्म है, या फिर लेस स्टेबल है, या फिर लेस होमोजीनियस है। तो ये सारे जो वर्ड्स है वो आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। ये सारे मतलब बेसिकली वर्ड्स है जिसको आपको याद करना पड़ेगा। कल को ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि मान लो दो सीरीज दे देंगे और पूछेंगे कि भाई इनमें से कौन सा ज़्यादा होमोजीनियस है या कौन सा ज़्यादा वेरिएबल है, कौन सा ज़्यादा स्टेबल है। तो आपको कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकाल के चेक करना पड़ेगा कि भाई ज़्यादा स्टेबल कौन है या ज़्यादा यूनिफॉर्म कौन है या ज़्यादा कंसिस्टेंट कौन है। तो ये सारे वर्ड्स है जिसको बेसिकली आपको याद करना है, समझ गए ना। कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ज़्यादा मतलब वेरिएबल ज़्यादा होगा, बाकी सब कम होगा, ठीक है। ये भी लेस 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 लेस, बाकी सब लेस लेस, समझ गए होंगे मेरे ख्याल से बस। और उसके बाद एक last which is magic table. अगर ये टेबल आपको नहीं पता है तो मतलब बेसिकली आप क्वेश्चन कर ही नहीं पाओगे, है ना। तो मैजिक टेबल नाम ही इसलिए क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो बेसिकली इसमें कॉन्सेप्ट क्या है, ये टेबल आप समझ लो, अगर ये टेबल समझ में आ गया ना तो मजा आ जाएगा, मतलब सारे क्वेश्चन हो जाएंगे ऑलमोस्ट, मतलब 90% क्वेश्चन तो इसी से आते हैं, ठीक है। तो टेबल में बेसिकली क्या है कि अगर मान लो आपके पास बहुत सारे ऑब्जर्वेशन हैं, तो ये एक्स आई क्या डिनोट करता है, एक्स आई मतलब जो ऑब्जर्वेशन है वो। अगर आप हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस के कर दोगे, okay, if we add k to each observation, तो जो मीन है, मतलब इन शॉर्ट आप ऐसा ध्यान रखो कि मीन के साथ वैसा ही होता है जैसा आप हर एक ऑब्जर्वेशन के साथ करते हो। आई थिंक ये सबको पता ही होगा, है ना। अगर मैं ऐड करूंगा तो मीन में ऐड हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, डिवाइड करेंगे तो डिवाइड हो जाएगा। जैसा आप हर एक ऑब्जर्वेशन के साथ करोगे वैसा मीन के साथ भी हो जाएगा। मतलब मीन इज वेरी मीन, समझ गए ना, मीन इज वेरी मीन, जैसे के साथ तैसा, जो भी आप हर एक ऑब्जर्वेशन में करोगे वैसा मीन के साथ भी हो जाएगा। सिंपल है। तो ऐसे आ-, आप याद कर लो कि मीन इज वेरी मीन। और स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस जो है, स्टैंडर्ड डेविएशन एंड वेरिएंस, ये स्टैंडर्ड डेविएशन और variance will not change if you are adding और सब्ट्रैक्टिंग। अगर मैं ऐड करूंगा या सब्ट्रैक्ट करूंगा then standard deviation will not change, variation will also not change. Add subtract करने से स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, अगर आप डिवाइड करोगे तो ये भी, अ, डिवाइड हो जाएगा। लेकिन वेरिएंस होता है सिग्मा स्क्वायर, तो उसमें के स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो जाएगा या फिर के स्क्वायर से डिवाइड हो जाएगा। तो ये तो सिंपल है।
यस और नो? यहाँ तक कितने लोगों को समझ में आ गया? यस, तो ये टेबल आप अच्छे से समझ लो। हर एक ऑब्जर्वेशन के साथ जो होगा वही मीन के साथ होगा। स्टैंडर्ड डेविएशन में ऊपर अनचेंज्ड होता है, प्लस माइनस करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मल्टीप्लाई डिवाइड करने से उतने टाइम्स हो जाएगा। वेरिएशन में सिग्मा स्क्वायर होता है तो स्क्वायर वाला फैक्टर आता है, समझिए, सिंपल है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब सीधा क्वेश्चंस पे आते हैं। तो टोटल जो पूरा चैप्टर है, पूरे चैप्टर में पांच टाइप के क्वेश्चन है। बेसिकली मैंने क्या किया कि जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन है उनको कंबाइन किया और कंबाइन करने के बाद अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस ढूंढे कि भाई इस तरह का क्वेश्चन आता है, एक इस तरह का क्वेश्चन आता है, एक इस तरह का क्वेश्चन आता है। तो अलग अलग पांच टाइप के क्वेश्चन है जो मोस्टली JEE Main में रिपीट होते हैं, ठीक है। तो पहला टाइप जो है उसमें बेसिकली आप एक शॉर्टकट यूज कर सकते हो। अब शॉर्टकट में सीधा आपको क्वेश्चन के थ्रू ही दिखा देता हूँ, है ना। तो JEE Main 2020 का ये क्वेश्चन है। अब देखो यहाँ पे आपको इसका वैल्यू गिवन है और इसका वैल्यू भी गिवन है। अब इसमें शॉर्टकट ये होता है कि अगर एक्स आई माइनस पी है, मतलब आप हर एक ऑब्जर्वेशन में पी माइनस कर रहे हो, तो जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, आप माइनस करो या ना करो। अगर आप हर एक ऑब्जर्वेशन में पी से माइनस कर रहे हो तो अगेन मतलब लॉजिक वही है, आप अपना जो मैजिक टेबल है उसको यूज करोगे तो मैजिक टेबल यही कहता है कि भाई अगर आप हर एक ऑब्जर्वेशन में पी माइनस कर रहे हो उससे अच्छा ना करो, स्टैंडर्ड डेविएशन तो सेम ही रहेगा। तो यहाँ पे शॉर्टकट ये है, शॉर्टकट आप ध्यान से समझ लो, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, है ना, बार बार आते हैं। तो इसमें आप पी को नेग्लेक्ट कर दो, पी को हटा दो, पी से कोई मतलब ही नहीं है। मतलब इन शॉर्ट आपको यहाँ पे सिग्मा एक्स आई गिवन है, सिग्मा एक्स आई का वैल्यू थ्री गिवन है और सिग्मा एक्स आई स्क्वायर का वैल्यू नाइन गिवन है। स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो सीधा सीधा फॉर्मूला में सब्सटीट्यूट कर दो। फॉर्मूला होता है under root of sigma X I square upon number of observations minus यहाँ पे मीन का स्क्वायर। ओके, तो मीन क्या होता है, ये होता है। अब यहाँ पे बस आप सब्सटीट्यूट कर दो, you will get the answer. Sigma X I square, इसको आप नेग्लेक्ट कर देना, ठीक है, पी को जीरो। ओके, तो यहाँ पे बेसिकली कितना आ जाएगा, एक्स आई स्क्वायर, उसका वैल्यू कितना गिवन है, नाइन। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितना है, वन से टेन तक जा रहा है। अगर वन से टेन तक जा रहा है तो number of observations are ten minus, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिग्मा एक्स आई कितना है, थ्री अपॉन टेन और इसका होल स्क्वायर। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, है ना, तो यहाँ पे बेसिकली टेन से मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ेगा ऊपर नीचे। यस, तो ये भी हंड्रेड हो गया, ये भी हंड्रेड हो गया, तो इधर hundred hundred, this is ninety minus nine, तो eighty one, eighty one by hundred मतलब नाइन बाई टेन आ गया। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ultimately nine by ten is the answer, खत्म। समझ गए ना। तो ये शॉर्टकट समझ में आ गई, शॉर्टकट क्या है। एक और क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, ये भी मतलब JEE 2020 में आया था, बताओ। शॉर्टकट से दो अलग अलग शिफ्ट में है, मतलब बेसिकली ये शिफ्ट अलग होगा ऑब्वियसली, एंड ये वाला जो शिफ्ट है वो भी अलग है, है ना। तो शिफ्ट का मतलब बेसिकली वो यहाँ पे मेंशन नहीं है, बट आप चेक कर लेना, ये सब JEE Main के क्वेश्चंस है, ठीक है। यहाँ पे भी क्या करेंगे, इसको हटाओ, इसको हटाओ, सीधा सीधा फॉर्मूला में सब्सटीट्यूट करो। अब देखो बार बार फॉर्मूला लिखने की भी जरूरत नहीं है। सिग्मा एक्स आई स्क्वायर तो n into a divided by number of observations minus sigma X I तो n divided by number of observations का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे n और n कैंसिल हो जाएगा, तो under root of a minus one आ गया। तो ऑप्शन ऑप्शन अच्छा यहाँ पे रूट आना चाहिए, ठीक है, डी इज द आंसर, ठीक है, डी में रूट आएगा बेसिकली, तो ऑप्शन डी आएगा, उसमें रूट कर लेना, वो प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। So under root of a minus one, this is the answer. चमक गया होगा मेरे ख्याल से, आ गया क्या? यस, तो ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है एग्जैक्टली, ठीक है, this is also previous year question 2020 का है। एक और क्वेश्चन है देखो 2018 में भी है, तो इसमें भी आप वही का वही कर सकते हो। इसका आंसर बताओ, इसको हटाओ, इसको हटाओ, आपको निकालना क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए under root of sigma X I square कितना है 45, नंबर ऑफ टर्म्स कितना है 9, माइनस सिग्मा एक्स आई कितना है 9, नंबर ऑफ टर्म्स कितना है 9, इसका होल स्क्वायर, बस यहाँ से आ जाएगा। तो कितना आएगा ये 5 माइनस वन का अंडर रूट मतलब 2 आ गया। ओके, सो 2 आ गया, मतलब this is the answer, option B is the answer. Yes, तो चमका कि नहीं, खटाखट क्वेश्चन हो रहे, टाइप 1 इज क्लियर। इस तरह के क्वेश्चन है ना बहुत बार हमने देख लिया कि 2020 में दो बार आ गया, 2018 में भी था, 2019 में नहीं है। ओके, बट uh, यहाँ पे आपको बेसिकली इस तरह के क्वेश्चंस दिख सकते हैं, है ना, statistics में। और आगे बढ़ते हैं, टाइप 2 जो है वो काफी इंटरेस्टिंग है, है ना। तो टाइप 2 पे मुझे ऐसा लगता है कि यार फ्यूचर में ये लोग क्वेश्चन फिर से बनाएंगे। ओके, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन वाले क्वेश्चंस बेसिकली यहाँ पे मिक्स कर दिए जाते हैं विथ statistics. अब देखो इसमें कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसमें कॉन्सेप्ट ये होता है कि अगर आपके पास एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है, इसको ध्यान से समझना। ओके, मान लो एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है, तो एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन मान लो इस तरह से कुछ तो है, a plus n minus one d. Okay, n number of terms are there, ये पूरी एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है। इसका बेसिकली आपको स्टैंडर्ड uh, डेविएशन या फिर वेरिएंस ये आपको गिवन होगा। लेट्स से फॉर एग्जांपल इसका वेरिएंस आपको गिवन है क्वेश्चन में, uh, यहाँ पे कुछ ना कुछ it will be given, variance will be given in the question. अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये है कि जितने भी ऑब्जर्वेशंस है उसमें से अगर मैं ए माइनस कर दूं, सब में से माइनस ए कर दूं, हर एक ऑब्जर्वेशन में से अगर मैं माइनस ए कर दूं तो क्या वेरिएंस पे फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा ना। तो ये तो एक्चुअली जीरो बन गया, यहां से डी आ जाएगा, यहां से टू डी आ जाएगा और डॉट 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 लास्ट में आ जाएगा n minus one into d. तो इसका भी जो वेरिएंस है क्या वो सेम ही रहेगा?
इसका भी जो वेरिएंस है it will definitely remain same. तो ये कॉन्सेप्ट आपको यूज करना है एग्जाम में, समझ गए। अगर एरिथमेटिक प्रोग्रेशन वाले क्वेश्चन आते हैं तो बेसिकली आप ए को हटा दो। अगर आप हर एक ऑब्जर्वेशन में से माइनस ए करोगे तो variance and standard deviation will not change. अगर वेरिएंस गिवन है इट विल रिमेन सेम, अगर स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है इट विल रिमेन सेम, समझ गए। So this is the concept. अब इस पे भी क्वेश्चन आया था JEE 2020 में, JEE Main, ओके, ये सब JEE Main वाले क्वेश्चन है। ओके, यहाँ पे क्या है, वेरिएंस ऑफ इंक्रीजिंग एपी और B one B two till B eleven. तो एक काम करो, बी वन को ले लो आप ए, बी टू हो जाएगा ए प्लस डी, और फिर ए प्लस टू डी, फिर ए प्लस थ्री डी, और ऐसे करते करते लास्ट में क्या है, लास्ट में हमारे पास है ए प्लस टेन डी, और इसका अपने को क्या गिवन है, वेरिएंस गिवन है। ओके, तो ये वाली जो सीरीज है इसका वेरिएंस इज इक्वल टू 90। अब अगर इसका वेरिएंस 90 है तो सब में से माइनस ए कर दो, यहाँ पे जीरो आ जाएगा, ये डी आ जाएगा, फिर टू डी आ जाएगा, थ्री डी आ जाएगा, dot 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 dot, last में टेन डी आ जाएगा। इसका भी जो वेरिएंस होगा वो क्या होगा, इसका भी वेरिएंस 90 होगा। बस इस कॉन्सेप्ट को यूज कर लो, बस खत्म। अंडरस्टूड? यस। तो बस यहाँ पे अब ये जो नंबर्स है, ये जो सीक्वेंस है, इसका वेरिएंस निकालो। इसका वेरिएंस कैसे निकालेंगे? इसका वेरिएंस निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जितने भी ऑब्जर्वेशंस है सबको स्क्वायर करके ऐड करना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ पे जीरो को भूल मत जाना, ठीक है। तो ये जितने भी ऑब्जर्वेशंस है सबको आप सिग्मा एक्स आई स्क्वायर, समझ में आया ना, this is nothing but sigma X I square, sigma X I square upon total number of observations कितने हैं, तो टोटल बी वन से बी इलेवन, तो टोटल तो ग्यारह है, okay, divided by number of observation, तो sigma X I square upon N minus, और यहाँ पे मीन का स्क्वायर आएगा, आपको मीन निकालना पड़ेगा, zero plus D plus two D, सारे ऑब्जर्वेशंस को आप ऐड करोगे, लास्ट में टेन डी डिवाइडेड बाई इलेवन और इसका whole square, and this is equal to variance, okay, this is equal to ninety. बस अब इसको सॉल्व कर लो, है ना। यहाँ पे जीरो स्क्वायर तो जीरो है, तो ये one square, two square, three square, ten square तक है, तो यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा ten by six, ten plus one, और यहाँ पे twenty one into D square upon eleven, ये आ जाएगा। माइनस यहाँ पे इधर डी प्लस टू डी, तो ये basically one two one to ten है, ओके। अगर ये वन टू टेन है तो यहाँ पे आ जाएगा ten into eleven divided by two, N N plus one divided by two into D upon eleven और इसका whole square, and this is equal to ninety. तो बस इसको सॉल्व कर लो, you will get the answer, ठीक है। तो यहाँ पे इलेवन इलेवन कैंसिल हो गया, अल्टीमेटली ये कितना आएगा, ये कितना आएगा, यहाँ पे भी आप कैंसिल कर लो, थ्री से कैंसिल करोगे तो यहाँ पे सेवन आ जाएगा और टू से कैंसिल करोगे तो फाइव, तो ये थर्टी फाइव डी स्क्वायर आ गया। Okay, thirty five D square, और इधर इधर भी इलेवन इलेवन कैंसिल, तो फाइव डी का होल स्क्वायर, अच्छा तो twenty five D square this is equal to ninety, चमका कि नहीं, तो ten D square equal to ninety, तो D square equal to nine, तो डी इक्वल टू थ्री आ जाएगा। अच्छा माइनस थ्री नहीं आएगा क्योंकि इंक्रीजिंग एपी है। ओके, अपना इंक्रीजिंग एपी है तो फाइनल आंसर इसका प्लस थ्री है, समझ गए ना। फाइनली इसका जो आंसर आएगा that will be plus three. अब लेकिन इसमें अगर आप रेगुलर मेथड से जाओगे तो बहुत लेंदी पड़ेगा, समझिए। तो एपी वाले क्वेश्चंस भी अगेन मतलब काफी फेमस है, रिपीट होने के चांसेस भी है, ठीक है। तो अगर एपी वाला कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप ये ध्यान रखना कि हर एक ऑब्जर्वेशन में से आप ए को माइनस कर दो, उसके बाद ही आप वेरिएंस का फॉर्मूला लगाओ। उससे क्या होगा कि आपका एक ही वेरिएबल आएगा, तो सीधा यहाँ पे डी का वैल्यू आएगा। अदरवाइज ए भी है और डी भी है, ये भी अननोन है, ये भी अननोन है, तो दो वेरिएबल है, एक ही इक्वेशन है, वो कभी सॉल्व ही नहीं होगा, समझ गए ना। तो ये कॉन्सेप्ट आपको यूज करना पड़ेगा। ओके, चलो और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। ये 2009 का है, बट ये मैंने इंक्लूड किया क्योंकि इसमें मीन डेविएशन है। ओके, तो आपको ध्यान रखना था कि भाई मीन डेविएशन पे भी क्वेश्चन आ रहे हैं, <clears throat> ठीक है। अच्छा, मीन डेविएशन का भी एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं, सो दैट अगर एग्जाम में आ गया तो बेसिकली हमसे हो जाएगा। अच्छा, मीन डेविएशन में भी बेसिकली ये जो टेबल है वो वैलिड है, समझ गए ना। ये जो हमने टेबल बनाया था ये same to same table mean deviation के लिए भी वैलिड है। मतलब अगर आप हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस माइनस करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अगर मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, डिवाइड करोगे तो डिवाइड हो जाएगा। Same table is valid for mean deviation also, ठीक है। तो वहां पे भी आप लगा सकते हो बेसिकली। तो यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन है वो है one, one plus D, one plus two D, फिर वन प्लस थ्री डी, और ऐसे करते करते लास्ट में क्या है वन प्लस हंड्रेड डी। तो आपको चमक गया होगा कि यार ये एपी है, एपी दिख गया ना, A, A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus hundred D. Number of terms कितने हैं वन जीरो वन है ना, क्योंकि यहाँ पे वन प्लस जीरो डी से स्टार्ट हो रहा है। This is nothing but one plus zero D और वन प्लस हंड्रेड डी। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितना है, साइड में आप लिख सकते हो number of terms are one zero one. Yes, अब यहाँ पे बेसिकली मीन डेविएशन गिवन है, mean deviation of the numbers from their mean. अच्छा, तो मीन डेविएशन अबाउट मीन है ये, और वो अपने को गिवन है। मीन डेविएशन इज कितना 255, तो ये गिवन है। अगर मैं हर एक ऑब्जर्वेशन में से माइनस वन कर दूं तो mean deviation will remain same. तो एक्चुअली आप क्या करो, हर एक ऑब्जर्वेशन में से माइनस वन कर दो, माइनस वन कर दो, इधर भी माइनस वन कर दो, अगला वाला थ्री डी आएगा और ऐसे करते करते लास्ट में आ जाएगा हंड्रेड डी। तो इसका भी जो मीन डेविएशन होगा वो भी यही होगा, समझ गए ना। इसका भी जो मीन डेविएशन है इट विल रिमेन सेम।
Mean deviation will not change if you are adding और सब्ट्रैक्टिंग। अब मीन डेविएशन निकालने के लिए सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा मीन। ओके, तो मीन कैसे आएगा, zero plus D plus two D plus three D, ऐसे करते करते लास्ट में अपने पास है hundred D upon number of terms are one zero one. तो एक्चुअली यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करना, तो ये आ जाएगा hundred into one zero one upon two into D divided by one zero one. तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टी फाइव डी, चमक गया होगा। तो ये तो अपना आ गया मीन। अगर मीन आ गया तो आप, आप हर एक ऑब्जर्वेशन में से मीन को माइनस कर दो और मॉड ले लो, ठीक है। तो जो पहला ऑब्जर्वेशन है वो जीरो है, जीरो में से आप फिफ्टी फाइव डी को माइनस करके मॉड लोगे। जो दूसरा ऑब्जर्वेशन है वो डी है, d minus fifty five D और मॉड, ओके। जो तीसरा ऑब्जर्वेशन है वो टू डी है, तो ये ऐसे चलता जाएगा, ओके, माइनस फिफ्टी फाइव डी और फिर इसका मॉड, ऐसा करते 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 लास्ट में अपने को जाना है यहाँ तक हंड्रेड डी। तो hundred D minus fifty five, okay, fifty five है ना, हाँ फिफ्टी फाइव डी और इसका mod upon total number of observations, okay, total observation कितने हैं, one zero one, and this value is given two fifty five, okay, this value is equal to two fifty five. इसको सॉल्व करके डी का वैल्यू आएगा। अंडरस्टूड? यस, फिफ्टी डी होगा क्या? ओ हाँ, फिफ्टी डी होगा, यस यस यस, ओके। इसको कर लेते हैं चेंज फिफ्टी डी, ओके वेट, तो आप आंसर सॉल्व करो तब तक। ओके, इधर fifty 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 हो गया ये तो, <clears throat> तो इधर आ जाएगा फिफ्टी डी, सही है ना अब? यस, तो अब यहाँ पे इसको कैलकुलेट करेंगे तो बेसिकली ये तो फिफ्टी डी है, ओके, यहाँ पे two fifty five equal to this is fifty D, इधर फोर्टी नाइन डी, और ये कितनी बार आएगा, वो लास्ट वाला जो है वो भी डी आएगा ना बेसिकली, तो ये fifty D forty nine D, last में यहाँ पे बीच में कहीं कोई ना कोई एक टर्म आएगा जो जीरो आएगा, है ना, बीच में कोई एक टर्म आएगा जिसमें fifty D minus fifty D, तो वो तो जीरो है, और एक टर्म आएगा जिसका वैल्यू डी होगा, तो ये एक्चुअली दो दो बार आएगा ना, ऐसा करते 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 लास्ट में डी तक है एंड मल्टीप्लाइड बाई टू कर दो, ये आएगा, ठीक है, अपॉन नीचे कितना है वन जीरो वन, तो ये आएगा। अब इसको सॉल्व करना जरा, इसको सॉल्व करेंगे तो टू फिफ्टी फाइव इक्वल टू, यहाँ पे वन से फिफ्टी है, वन से फिफ्टी मतलब fifty into fifty one divided by two, okay, तो ये पूरा multiplied by D multiplied by वो टू एंड वन जीरो वन, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये तो कैंसिल हो रहा है, यहाँ से डी निकालो यार, two fifty five multiplied by one zero one divided by fifty into fifty one, तो ऐसा है। Okay, this is equal to D. इसको सॉल्व करना, इसको सॉल्व करेंगे तो ये फाइव टाइम्स है ना और ये टेन टाइम्स है, तो एक्चुअली डी का वैल्यू आ गया टेन पॉइंट वन आ गया। यस और नो, टेन पॉइंट वन आ गया ना, तो डी इज टेन पॉइंट वन। सही है, अगर बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो हो जाएगा ये क्वेश्चन। यस और नो, कितने लोगों का आंसर आ गया? यस, काफी लोगों का आंसर आ गया। यस, टेन पॉइंट वन, यस बिल्कुल सही है, टेन पॉइंट वन, क्या बात है, काफी लोगों का आंसर आ गया। ओके, और आगे बढ़ते हैं। अब टाइप थ्री। ओके, टाइप थ्री में बेसिकली क्वेश्चंस आएंगे जिसमें दो ऑब्जर्वेशन आपको गिवन नहीं होंगे। मतलब देखो बेसिकली क्वेश्चन ऐसा आएगा कि मान लो आपको सारे ऑब्जर्वेशन गिवन है टू थ्री फाइव सेवन ऐसा, उसके बाद दो ऑब्जर्वेशन मिसिंग है। ओके, ये मान लो एक पूरी सीरीज है, दो ऑब्जर्वेशन आपको नहीं पता है और फिर इसका मीन और इसका वेरिएंस आपको दे देंगे। ओके, मीन और वेरिएंस या फिर मीन और standard deviation, this will be given, this will be given. तो आपको यहाँ पे पूछेंगे कि find out the absolute difference of A and B, मतलब आपको पूछेंगे find out the value of mod of A minus B. तो इस तरह के क्वेश्चन भी काफी सारे हैं, है ना। इस तरह के क्वेश्चन भी मतलब मैं अभी मैं आपको कराऊंगा, बहुत सारे हैं। ये कॉन्सेप्ट समझ में आया? मतलब बेसिकली क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि बहुत सारे ऑब्जर्वेशन है, उसमें से दो ऑब्जर्वेशन को इन्होंने क्या बना दिया, अननोन बना दिया कि हमें नहीं पता। ओके, तो इधर ए और बी है, ये उल्टा क्वेश्चन है बेसिकली। तो मीन आपको गिवन है, वेरिएंस आपको गिवन है, तो उन दोनों को यूज करके दो इक्वेशन दो वेरिएबल बना के ए और बी फाइंड आउट करना है। बट एक्चुअली आपको ए और बी आउट नहीं करना है, आपको तो mod of A minus B find out करना है। You need to find out the absolute difference of A and B. अब देखो अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो ये थोड़ा कैलकुलेटिव होता है, है ना। अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा, आएगा तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि बेसिकली आप इसको लास्ट में करो। JEE Main में अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है तो आपको डेफिनेटली लास्ट में करना चाहिए। स्टार्टिंग में करोगे तो थोड़ा मतलब टाइम आपका बेसिकली ज़्यादा लग जाएगा इसमें, ठीक है। और इसको भी जल्दी करने का एक तरीका तो है, है ना। इसमें भी बेसिकली एक शॉर्टकट है जो बहुत सारे क्वेश्चंस के लिए लग जाता है, कभी-कभी नहीं भी लगता है। तो वो डिपेंड करता है कि वैल्यूज़ कैसी है। वैल्यूज़ अगर सुंदर सुंदर अच्छी अच्छी वैल्यूज़ है तो लग जाएगा शॉर्टकट, अदरवाइज नहीं लगेगा। तो वो बेसिकली देखते हैं, ठीक है, करके देखते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो। यहाँ पे देखो ये वाला जो क्वेश्चन है इसको करके देखते हैं, ठीक है। चैट में क्या हो रहा है? यस, अरे पढ़ाई पे फोकस करो। ये कार्तिक क्या लिख रहा है?
आ, जो भी लिख रहा है <laughs> ठीक है, लेकिन मत लिखो यार, अभी फोकस करो पढ़ाई पे। तो mean and variance of seven observations are eight and sixteen. Okay, five of these observations are given. तो पांच ऑब्जर्वेशन गिवन है, two, four, ten, twelve, fourteen. Okay, तो पांच ऑब्जर्वेशन गिवन है, दो ऑब्जर्वेशन गिवन नहीं है। टोटल कितना ऑब्जर्वेशन है? Total seven observations are there. Seven observations में से पांच ऑब्जर्वेशन गिवन है, दो अननोन है, उसका मीन और वेरिएंस भी गिवन है। तो ये जो सीरीज अपनी बन रही है, इसका जो मीन है that is equal to eight और वेरिएंस इज इक्वल टू सिक्सटी। तो ये अपने को स्पेसिफाइड है। अब यहां से पूछा क्या है, you need to find out the absolute difference of the remaining two observations. तो जो रिमेनिंग टू ऑब्जर्वेशंस है उसका एब्सोल्यूट डिफरेंस निकालना है, तो ये आपको फाइंड आउट करना है। अब इस तरह के क्वेश्चंस में आपको दो इक्वेशन बनानी पड़ेगी। तो पहली इक्वेशन क्या है? पहली इक्वेशन आएगी मीन से। मीन कैसे निकालते हैं? सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस, है ना, सारे ऑब्जर्वेशंस को आप ऐड करोगे तो sum of observations, okay, total number of observations are seven and this is equal to eight. ठीक है, तो इस इक्वेशन को आप सॉल्व करोगे तो यहां से बेसिकली आपके पास एक इक्वेशन आएगी a plus b equal to something, इस तरह की इक्वेशन आएगी। यहां से ए प्लस बी का वैल्यू निकालना एक बार, है ना, इसको सॉल्व करके ए प्लस बी बताओ कितना आएगा। यस, तो पहली वाली इक्वेशन को जल्दी से सॉल्व कर लो और a plus b equal to कितना आएगा इसको सॉल्व करके बताओ, है ना। तो एक इक्वेशन तो यहां से आएगी, समझ गए ना, कॉन्सेप्चुअली मतलब एक इक्वेशन आपकी मीन से बनेगी और दूसरी इक्वेशन आपकी बनेगी वेरिएंस से। तो a प्लस बी का वैल्यू कितना आ रहा है? A प्लस बी का वैल्यू ट्वेल्व आ रहा है, फोर्टीन आ रहा है, सिक्स आ रहा है। अरे क्या हो गया तुम लोग, <laughs> अरे ठीक ठीक लगा लो यार, है ना। ट्वेंटी फोर, फोर्टीन, फोर्टीन आ रहा है आई थिंक, काफ़ी लोगों का, ज़्यादातर लोगों का फोर्टीन आ रहा है, तो ये मान लेता हूँ मैं कि ये करेक्ट है। ठीक है, ज़्यादातर लोग फोर्टीन बता रहे हैं, तो I think let's take fourteen. Okay, तो ये आ गया, तो एक इक्वेशन आ गई यहाँ से, इक्वेशन नंबर वन। और सेकेंड इक्वेशन बेसिकली आपकी वेरिएंस से बनेगी। तो वेरिएंस के लिए क्या करना पड़ता है, sigma x i square. Okay, तो सबको स्क्वायर करके ऐड करो, है ना, सबको स्क्वायर करके ऐड करना पड़ेगा, सबको स्क्वायर करके ऐड करेंगे। Sigma x i square divided by number of observations minus mean का स्क्वायर, तो मीन आपको गिवन है एट, तो एट का square, this is equal to variance, तो दिस इज इक्वल टू सिक्सटीन। तो इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ से बेसिकली आपके पास a square plus b square का कुछ वैल्यू आएगा। ठीक है, a square plus b square का वैल्यू आएगा, so that will become equation number two. अब इसका वैल्यू बताओ, है ना, इसको सॉल्व करना ही पड़ेगा, मैंने आपको पहले ही बताया था ये राउंड टू में करना, क्योंकि ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव है। ओके, इसमें कैलकुलेशन आता है। तो इसका वैल्यू आ गया क्या? यस, इसका कितना आ रहा है? आप A square plus B square निकालो एक बार, A square plus B square, तो this value will be how much? A square plus B square. Okay, ये कितना आ रहा है? A square plus B square 350 आ रहा है क्या? और बाकी लोगों का, एक जने का तो 350 आ रहा है, बाकी लोग बताओ। यस, आ, आया क्या? अभी तक नहीं आया। 3250, ओहो इतना बड़ा, <laughs> 250 आ रहा है, 120 आ रहा है, अरे सबका अलग। अभी मुझे समझ में आया कि मतलब परसेंटाइल बन क्यों नहीं रही है। <laughs> 200, 250, सबका अलग अलग आ रहा है। ओके, तो 100, 100 मैक्सिमम लोगों का आ रहा है, 100 ले लेते हैं, ठीक है। मैक्सिमम लोग बोल रहे हैं 100, सो लेट्स टेक 100, ठीक है। इसको कैलकुलेट तो आप कर सकते हो ना, तो पहली इक्वेशन यहाँ से बनेगी मीन से, तो यहाँ पे आप नोट कर लो, फर्स्ट इक्वेशन जो है उसको यूज़ करोगे तो ए प्लस बी का वैल्यू आएगा। सेकेंड इक्वेशन जो है उसको यूज़ करोगे तो आपके पास A square plus B square का वैल्यू आएगा। अब इन दोनों इक्वेशन को यूज़ करके एक्चुअली आपको निकालना है ए माइनस बी, ठीक है। तो A plus B equal to 14 और A square plus B square equal to 100, ठीक है। तो इन दोनों इक्वेशन को यूज़ करके आपको निकालना है ए माइनस बी का मॉड, तो ये निकालना है। अब देखो इसमें प्रॉपर मेथड क्या रहता है, तो प्रॉपर मेथड तो ये है कि बेसिकली आप इसको यूज करके पहले ए इंटू बी निकालोगे, मतलब इसको स्क्वायर करोगे। ओके, तो प्रॉपर मेथड ये है कि आप इसको स्क्वायर कर दो, इसको स्क्वायर करोगे तो ये बन जाएगा A square plus B square plus two A B equal to fourteen square, मतलब वन नाइन्टी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हंड्रेड है, उधर जाएगा नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, two A B equal to ninety six, तो यहाँ से A into B equal to कितना आ जाएगा, फोर्टी एट आ जाएगा। तो यहाँ से ए बी आया, और ए बी आ गया तो अब आपको निकालना पड़ेगा ए माइनस बी का whole square equal to A plus B का होल स्क्वायर, ऐसा करना पड़ेगा ना, माइनस फोर ए बी। अब यहाँ पे सब्सटीट्यूट करके फिर आप आंसर निकालोगे, तो फिर से यहाँ पे आएगा फोर्टीन का square minus four into forty eight, ठीक है। अब यहाँ से आप कैलकुलेट करोगे तो ए माइनस बी आएगा, बट ये लेंदी मेथड है ना, समझ रहे हो, ये लेंदी मेथड है कि पहले तो आप ए बी निकालो, ए बी निकालने के बाद फिर ए माइनस बी निकालो। उससे अच्छा देखो यहाँ पे तरीका क्या हो सकता है कि जैसे ही आपकी ये दोनों इक्वेशन बन जाए ना, अगर आपको एग्जाम में थोड़ा टाइम बचाना है तो आप बेसिकली यहाँ पे तो बेसिकली क्या करो कि गेस करो कि ऑब्जर्वेशंस क्या क्या हो सकते हैं।
तो यहाँ पे ए प्लस बी फोर्टीन है और A square plus B square, हाँ तो सही है ना, एट और सिक्स होगा, है ना। चैट में जिसने भी लिखा बिल्कुल सही है। आप यहाँ पे डायरेक्टली गेस कर सकते हो ना कि भाई एट और सिक्स आएगा, क्योंकि आप eight square plus six square करोगे तो हंड्रेड है और एट प्लस सिक्स करोगे फोर्टीन है, तो सेटिस्फाई कर रहा है ना। तो सीधा सीधा यार आप देखो और थोड़ा दिमाग लगाओ तो टाइम बचेगा, समझ रहे हो। एट और सिक्स तो एट माइनस सिक्स तो two is the answer. Okay, तो डायरेक्टली करोगे तो थोड़ा टाइम बचेगा। ऑलरेडी देखो क्वेश्चन बहुत लेंदी है, क्योंकि आपको ये इक्वेशन तो निकालनी ही पड़ेगी, ये इक्वेशन निकालनी ही पड़ेगी, उसके बाद आप बेसिकली यहाँ पे, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चंस में आपको दिख जाएगा, तो कैलकुलेशन करने की जरूरत पड़ेगी नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है। ओके, तो डायरेक्टली आप वहां से देख सकते हो कि भाई एट और सिक्स है, तो वो दोनों में सेटिस्फाई कर जाएगा, तो टू इज द आंसर. समझ गए। चलो एक और क्वेश्चन है, है ना, ये वाला जो क्वेश्चन है इसको भी आप एक बार देख ही लो। यहाँ पे mean and variance of eight observations are given. Okay, तो मीन कितना है टेन और वेरिएंस कितना है, मीन एंड वेरिएंस, तो वेरिएंस इज थर्टीन पॉइंट फाइव, ठीक है, तो ये भी है। और इसमें क्या करना है, सिक्स ऑब्जर्वेशंस आर गिवन, तो फाइव सेवन टेन ट्वेल्व फोर्टीन और फिफ्टीन। ओके, तो ये सारे गिवन है। अब इन सबको ऐड करोगे, okay, so total six observations are given and total number of observations are eight, तो ए प्लस बी लेना पड़ेगा, अपॉन नीचे कितना आएगा eight, this is equal to mean, और मीन का वैल्यू टेन है। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ से आपके पास ए प्लस बी का वैल्यू आएगा। तो बताओ ए प्लस बी का वैल्यू कितना आ रहा है, समझ गए ना। तो पहली इक्वेशन यहाँ से आएगी, ए प्लस बी का वैल्यू यहाँ से बेसिकली आप कैलकुलेट कर सकते हो, समझ गए होंगे। ए प्लस बी यहाँ से आ जाएगा जितना भी आएगा, और फिर स्क्वायर कर दो सबको, तो five square plus seven square plus ten square plus twelve square plus fourteen square plus fifteen square plus A square plus B square, okay, divided by eight. तो ये माइनस मीन का स्क्वायर, तो माइनस टेन का स्क्वायर, ओके, माइनस मीन का square, that is equal to variance, तो थर्टीन पॉइंट फाइव। अब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से A square plus B square आए, ठीक है। तो ये कितना आ रहा है, सेवनटीन आ रहा है। ओके, ये तो सेवनटीन आ रहा है, और ये इसको भी आप कैलकुलेट कर लो और फिर देखो कि यार ए माइनस बी को डायरेक्टली निकाल सकते हैं क्या, कुछ भी करके। यहां से कितना आ रहा है, A square plus B square, दोनों आपको कैलकुलेट करना ही पड़ेगा, ठीक है, एक ये और एक ये। तो ए प्लस बी तो सेवनटीन आ रहा है, ओके, तो सेवनटीन, और यहाँ पे ये कितना आ रहा है? मेरा तो सेवन आया। <laughs> कौन है ये, देख लेना, मतलब एक बार ठीक ठीक लगा लेना, ठीक है, बहकी बहकी बातें मत करो। ये ये बताओ A square plus B square कितना आ रहा है? A square plus B square is how much? ये किसी ने कैलकुलेट किया क्या? कैलकुलेशन करना ही पड़ेगा, और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। 142 आ रहा है, 169 आ रहा है, 169, ओके। सबका वही आ रहा है क्या? एक बार सब लिख दो, एक बार तो ले लेंगे हम। 169, 169 आ रहा है क्या? 169, ओके, सबका वही आ रहा है गेस। 169 ले लेते हैं, ठीक है, 169, ओके 169। तो a plus b, okay, a plus b equal to 17 है, और a square plus b square equal to कितना है? 169, ठीक है। अब यहाँ पे गेस करो कि ए और बी क्या हो सकता है, ऑप्शंस भी आपके सामने है, 9, तो मतलब डिफरेंस 9, 5, 3 या 7 में से कुछ ना कुछ होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली आप a plus b, okay, a plus b हम क्या क्या ले सकते हैं? 10 और 7 ले सकते हैं। तो 10 और 7 में ये बन जाएगा 100 प्लस 49, 149। अच्छा नहीं, वो तो नहीं होगा, 149 तो नहीं है, 12 एंड 5, अच्छा 12 एंड 5 से 12 स्क्वायर तो 144, हाँ हो जाएगा ना, 12 और 5 से हो जाएगा, यस और नो, प्लस 25 करोगे 169 आ जाएगा, बिल्कुल सही है। तो 12 एंड 5 तो हो गया ना। अगेन देखो, मतलब थोड़ा सा आप यहाँ पे रिसर्च करोगे ना, मतलब टाइम बच जाएगा। तो 12 और 5 बस डिफरेंस ले लो तो 7 आ जाएगा, ठीक है। तो what is the final answer? D. चमक गया होगा, यस। तो अगेन मतलब कैलकुलेशन करने से तो बेटर ही है ना, आप ऐसे ऐसे देख लो कि 10 और 7 है, हमने पहले उसको ट्राई किया नहीं आया, तो फिर 12 और 5 को ट्राई कर लिया, वो आ गया। तो इस तरह से मतलब बेसिकली आप थोड़ा तो जल्दी कर सकते हो, ठीक है। अब ये क्वेश्चन भी ऑलमोस्ट वैसा ही है, यहाँ पे बेसिकली बोल रहे हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाओ, तो वही है, मतलब यहाँ से सम ऑफ रूट्स आएगा और फिर इसको यूज करके ए बी निकाल लो आप, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स आ जाएगा। तो सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स को यूज करके आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना, तो ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, तो इसको अगेन ये भी थोड़ा कैलकुलेटिव है, तो इसको आप खुद से ट्राई करना, ठीक है। हाँ, इसको आप खुद से ट्राई करना। तो आगे बढ़ेंगे, अब टाइप 4 पे आ जाओ, ठीक है। टाइप 4 है और टाइप 5 है, and then this is over, ठीक है। तो type 4 is by using the table, जो हमने टेबल बनाया था उस टेबल को यूज करके बेसिकली आप यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। कैसे देखो, तो जैसे फॉर एग्जांपल 2021 में अपना ये क्वेश्चन आया था। यस, यहाँ पे क्या बोला था कि तीन नंबर है ए बी सी और A plus two, B plus two और C plus two, A plus two, B plus two और सी प्लस टू, ये जो तीन ऑब्जर्वेशन है इनका स्टैंडर्ड डेविएशन आपको गिवन है, इन तीनों का स्टैंडर्ड डेविएशन आपको गिवन है डी। तो यहाँ पे बेसिकली टेबल क्या कहता है, टेबल ये कहता है कि अगर आप हर एक ऑब्जर्वेशन में से माइनस टू कर दोगे तो भी स्टैंडर्ड डेविएशन तो उतना ही रहेगा ना, तो ये टू को हटा दो आप। ओके, हर एक ऑब्जर्वेशन में से माइनस टू कर दो, तो ये जो ए बी सी है उसका भी स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा, इसका भी स्टैंडर्ड डेविएशन यही होगा डी। ओके, तो इसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो तो सिग्मा एक्स आई स्क्वायर है ना, sigma X I square upon number of observations तीन है, और प्लस यहाँ पे सॉरी माइनस माइनस मीन का स्क्वायर आ जाएगा। ओके, तो माइनस और मीन का स्क्वायर, तो A plus B plus C upon three इसका whole square, and this is equal to, this is equal to variance. तो स्टैंडर्ड डेविएशन अगर डी है तो वेरिएंस आ जाएगा डी स्क्वायर। इस इक्वेशन को यूज कर लो। ओके, इस इक्वेशन को यूज करके अपना आंसर आ जाएगा सिंपल, ठीक है ना। तो टेबल पे बेस्ड क्वेश्चन मतलब यहाँ पे बन जाता है। अच्छा, यहाँ पे और एक चीज गिवन है कि A plus C is equal to B, तो ए प्लस सी का वैल्यू आप पुट कर दो बी, तो बी प्लस बी ये टू बी आ जाएगा। तो अल्टीमेटली यहाँ पे क्या आ जाएगा, इधर आप थ्री से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना ताकि एलसीएम आ जाए नाइन, तो three A square plus three B square plus three C square, और इधर क्या बनेगा, इधर बनेगा माइनस फोर बी का square. Okay, this will be equal to nine D square. तो कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको, यहाँ पे माइनस बी स्क्वायर बन जाएगा, माइनस बी स्क्वायर को उधर ले जाना तो प्लस बी स्क्वायर, और ये नाइन डी स्क्वायर को इधर ले आना, ठीक है ना। तो three into A square plus three into C square minus nine D square, ऐसा कुछ आना चाहिए, है ना। बी स्क्वायर का वैल्यू अपना, तो कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन ए आ जाएगा, सही है। तो ये तो सिंपल था। यस, यही सेम क्वेश्चन तो आया था सिक्सटीन्थ मार्च शिफ्ट वन का है आई गेस ये, ठीक है। तो इसको डेफिनेटली सिंपल था। ओके, और एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं। तो देखो ये भी ट्वेंटी ट्वेंटी वन का ही है, मार्च अटेम्प्ट में एटीन्थ मार्च का है ये, ठीक है। तो इसको कैसे करना था, एक सेट है जिसमें total two N number of terms are there, two N number of terms are there, A, okay इसमें कुछ तो गड़बड़ है। इसमें क्वेश्चन ऐसा था बेसिकली कि N number of terms are A, okay, A A A A ऐसे करके, तो एन नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो ए है और बाकी जो एन नंबर ऑफ टर्म्स है वो माइनस ए है। ओके, तो यहाँ पे माइनस ए माइनस ए ऐसे करके again how many terms are there, N number of terms are there. समझ गए ना क्वेश्चन। तो क्वेश्चन इज बेसिकली कि N number of terms are A N number of terms are minus a. अब इसमें क्या बोल रहा है कि if b is added, if b is added to all the two n terms, अच्छा तो मतलब जितनी भी टर्म्स है सब में हमने बी ऐड कर दिया, तो जो बी ऐड करने के बाद मान लो ये हर एक ऑब्जर्वेशन में आपने क्या किया कि प्लस बी कर दिया, तो बी ऐड करने के बाद ये जो नया सीक्वेंस आएगा उसका स्टैंडर्ड डेविएशन और उसका मीन गिवन है। तो इसका मीन कितना है 5 और इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन है 20। तो ये समझ गए। यस, हमने क्या किया कि एक सीक्वेंस है जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सीक्वेंस है उसमें हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस बी कर दिया, तो नया मीन और नया स्टैंडर्ड डेविएशन ये है। अब देखो अगर मैंने प्लस बी किया है तो स्टैंडर्ड डेविएशन तो सेम ही रहेगा, तो आप इसका स्टैंडर्ड डेविएशन भी अगर देखोगे है ना, ये n number of terms, n number of terms, तो ये जो पूरी सीक्वेंस है इसका भी स्टैंडर्ड डेविएशन क्या रहेगा, standard deviation will be same only ना, इसका भी स्टैंडर्ड डेविएशन कितना होगा, 20 ही तो होगा। ये चमका कि नहीं, क्योंकि आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में बी प्लस किया है, तो मतलब टेबल पे बेस्ड क्वेश्चन तो आते ही है। अगर आप हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस बी करोगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आप इसका निकालो स्टैंडर्ड डेविएशन या इसका निकालो, इट विल बी सेम। तो आप इसी का निकाल लो ना, और इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालेंगे, ये जो सारे ऑब्जर्वेशन है इसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए सबको स्क्वायर करके ऐड करेंगे, तो A square plus A square directly लिख दूं क्या, ए स्क्वायर कितनी बार आएगा, आप सबको स्क्वायर करके ऐड करोगे तो ए स्क्वायर आएगा एन नंबर ऑफ टाइम्स, और यहाँ पे भी ए स्क्वायर ए स्क्वायर बनेगा, तो ये वाले जो ए स्क्वायर है वो भी आएंगे n number of times. Total number of observation are two n, और माइनस मीन कितना आएगा, सबको ऐड करोगे, सबको ऐड करोगे तो सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितना है वो तो जीरो आएगा। ओके, तो मीन आ जाएगा zero and this is equal to this is given. तो जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो 20 है, तो वेरिएंस आ जाएगा 400। ये समझ गए ना, this is equal to variance, क्योंकि रूट को हटा दिया तो एन से एन से एन कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली ये आ गया A square equal to 400, तो ए का वैल्यू कितना आ जाएगा 20। ठीक है, ए का वैल्यू 20 आ जाएगा। और वैसे भी अपने को तो ए स्क्वायर ही निकालना है, तो प्लस माइनस 20 से कोई मतलब नहीं है, आप एक्चुअली यहीं तक रहने दो। ए स्क्वायर का वैल्यू आ गया, ठीक है, ए स्क्वायर का वैल्यू आ गया 400। अब बी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो इसका जो मीन है, ये जो सीक्वेंस है इसका मीन कितना है, इसका मीन तो जीरो है, क्योंकि अगर आप sum of observations divided by number of observations करोगे तो वो तो जीरो आएगा ना, क्योंकि सम ऑफ ऑब्जर्वेशन जीरो है। अब अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस बी कर दिया तो जो ओरिजिनल मीन है उसमें भी प्लस बी कर दोगे, that will be equal to new mean, तो बी का वैल्यू 5 आ गया, तो खत्म है ना। आपको A square plus B square तो कितना हो जाएगा 400 प्लस 25, तो 425 आ जाएगा आंसर।
ठीक है, ऑप्शन बी, यस और नो। तो ये तो रीसेंट है तो मेरे ख्याल से याद ही होगा ये सब तो, है ना। रीसेंट क्वेश्चंस तो मतलब एकदम अभी अभी तो किए हैं, <laughs> ठीक है, तो ये तो आंसर भी याद होगा मेरे ख्याल से। चलो एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं, इसका आंसर याद नहीं होगा बट ये चिंदी सवाल है, है ना, मतलब 2013 में। तो all the students of a class performed poorly in mathematics, ठीक है, ये थोड़ा थोड़ा सच लग रहा है क्या? <laughs> All the students of the class performed poorly in mathematics, the teacher decided to give grace marks. काश मतलब ऐसा होता। Okay, okay, the teacher decided to give grace marks of 10 to each student. हर एक स्टूडेंट को टीचर ने बोला कि चलो 10 मार्क ऐसे ही फ्री में बांट दो तो प्लस 10 हो जाएगा। Then which of the following statistical measure will not change. अच्छा, तो आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस 10 कर दिया ना, हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस 10 करोगे तो उससे वेरिएंस चेंज नहीं होगा। Okay, so answer will be D, variance will not change. Table से डायरेक्ट क्वेश्चन है। 2012 में भी टेबल से डायरेक्ट क्वेश्चन है कि जैसे अगर आपका ऑब्जर्वेशन ये है तो उसका मीन आपको गिवन है एक्स बार और वेरिएंस आपको गिवन है सिग्मा स्क्वायर। हर एक ऑब्जर्वेशन में 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वेरिएंस आपका 4 टाइम्स हो जाएगा। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। हर एक ऑब्जर्वेशन में 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो मीन भी होना चाहिए था 2 टाइम्स, तो ये स्टेटमेंट गलत है, समझ गए ना। हर एक ऑब्जर्वेशन में 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो mean will also become 2 times, तो स्टेटमेंट 2 इज फॉल्स, ऑप्शन डी आ जाएगा, समझ गए ना। Statement two is, statement 2 is false. हर एक ऑब्जर्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो मीन, एरिथमेटिक मीन मतलब मीन, ओके, एवरेज, जो एवरेज होगा that will also become 2 times not 4 times, तो वो गलत है, ठीक है। चलो अब एक और क्वेश्चन, ये वाला जो क्वेश्चन है ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखना। ओके, JEE 2020 अपना सितंबर वाली शिफ्ट में ही आया था। तो बेसिकली इसमें एक सेट है एक्स, और ये जो एक्स है उसमें नंबर है 1 टू 17, ये 1 2 3 4 ऐसे करते करते लास्ट में 17 है। और दूसरा सेट है वाई, ये जो वाई वाला सेट है उसमें है A X plus B. Okay, मतलब हर एक ऑब्जर्वेशन को ए से मल्टीप्लाई कर दिया और प्लस बी भी कर दिया, मतलब ये वाला जो ऑब्जर्वेशन है उसमें ए से मल्टीप्लाई करो प्लस बी कर दो। जो दूसरा ऑब्जर्वेशन है 2, उसमें भी आप ए से मल्टीप्लाई करो प्लस बी करो। इसी तरह से हर एक ऑब्जर्वेशन को 17 को भी ए से मल्टीप्लाई किया और प्लस बी किया, समझ गए। तो ये है, हर एक ऑब्जर्वेशन को मल्टीप्लाई कर दिया ए के साथ और प्लस कर दिया बी। अब आपको बोला है कि mean and variance of elements of Y, तो ये जो वाई के एलिमेंट्स है, ये जो वाई के एलिमेंट्स है उसका मीन और उसका वेरिएंस आपको गिवन है। कितना कितना गिवन है, ये 17 है और यहाँ पे 216 है। तो ये दोनों चीजें आपको स्पेसिफाइड है, इसका मीन और वेरिएंस आपको खुद से निकालना पड़ेगा। ओके, तो मीन और वेरिएंस आप कैलकुलेट करो, इसका मीन कितना आएगा, एक्स वाले जो एलिमेंट्स है उसका मीन निकालते हैं। चलो तो यहाँ पे mean of the elements of X, okay, तो सम ऑफ एलिमेंट्स करोगे तो 17 इंटू एटीन बाई टू आएगा, divided by number of elements, तो ये कैंसिल हो जाएगा, 9 आ रहा है। ओके, तो मीन तो आ रहा है 9, और वेरिएंस निकालने के लिए सबको स्क्वायर करके ऐड करना पड़ेगा। तो variance of the elements of X, तो उसके लिए 1 स्क्वायर प्लस 2 स्क्वायर, सबको स्क्वायर करके ऐड करेंगे अपॉन 17 और माइनस मीन का स्क्वायर, तो माइनस 9 का स्क्वायर। इसको कैलकुलेट करो, यहाँ पे 17 स्क्वायर तक है तो 17 मल्टीप्लाइड बाई 18 बाई 6 और यहाँ पे 35 आ जाएगा। तो ये पूरा डिवाइड करना है 17 से। ओके, पूरे को 17 से डिवाइड करोगे माइनस एटी वन, माइनस एटी वन, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये 3 टाइम्स हो जाएगा, तो ये बेसिकली कितना आएगा 105 माइनस एटी वन। ओके, 105 माइनस एटी वन, तो this will be how much, 24 आ रहा है, 24 आ जाएगा, करेक्ट है, 24 आ गया, तो इसका वेरिएंस आ गया 24, चमक गया होगा। तो जो वेरिएंस है अब वो कितने टाइम्स हो जाएगा, देखो ये पुराना वेरिएंस है, ये नया वेरिएंस है। पुराना वेरिएंस ये है 24, नया वेरिएंस है 216। अगर आपने हर एक ऑब्जर्वेशन में ए से मल्टीप्लाई किया, प्लस करने से तो कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं, आप हर एक ऑब्जर्वेशन में प्लस भी कर दोगे तो उससे कोई फर्क वेरिएंस पे तो नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर मल्टीप्लाई किया है तो ए स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा। तो जो पुराना वाला वेरिएंस है, पुराना वाला वेरिएंस है multiplied by A square that is equal to 216। तो यहाँ से ए का वैल्यू आएगा, कितना आएगा, ए स्क्वायर आ जाएगा, ये six into six into six है और नीचे 24 है, सिक्स इंटू फोर, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 9 आ जाएगा ना। ओके, 9 मतलब ए का वैल्यू कितना आ गया, ए का वैल्यू 3 आ गया। ओके, ए का वैल्यू प्लस माइनस 3 होगा क्या, यहाँ पे आपको बोला है A is greater than 0, greater than 0 मतलब ओनली प्लस 3, समझ गए होंगे। तो यहाँ पे प्लस 3 आ गया ए का वैल्यू। अब देखो जो पुराना मीन है और नया मीन है इसको कंपेयर कर लो, तो जैसा आप हर एक ऑब्जर्वेशन के साथ करोगे वैसा मीन के साथ भी होगा। तो जो मीन है वो 9 है, तो 9 में एक्चुअली आप ए से मल्टीप्लाई करो और बी को ऐड करो तो नया मीन आएगा। नया मीन कितना है 17, तो बस ये, और ए का वैल्यू 3 है तो 3 into nine plus B equal to seventeen, तो यहाँ से बी का वैल्यू कितना आ जाएगा, माइनस टेन आ जाएगा, तो बी का वैल्यू माइनस टेन आ गया। आपको बताना क्या है, ए प्लस बी, तो ए प्लस बी के लिए कितना आएगा, ए प्लस बी, तो this is 3 plus minus ten, minus seven आ जाएगा ultimately. Okay, so minus seven is the answer, option C.
अंडरस्टूड? कितने लोगों को समझ में आ गया? तो ये काफी अच्छा क्वेश्चन था ना। ओके, ये काफी अच्छा क्वेश्चन था, इसमें मतलब पूरा डिटेल में आपको वो टेबल यूज करके आंसर बताना था, है ना। तो कॉन्सेप्ट उतना ही है कि जैसा आप हर एक ऑब्जर्वेशन के साथ करोगे वैसा मीन के साथ होगा, और वेरिएंस में प्लस माइनस करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। मल्टीप्लाई करोगे तो ए स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा, पुराना variance multiplied by A square equal to नया वेरिएंस। अंडरस्टूड? तो बस ये कॉन्सेप्ट है। एंड, uh, टाइप फोर पे आ जाओ, ठीक है। तो टाइप फोर क्या है? ये टाइप फोर पुराना वाला भी कितना था, ये भी टाइप फोर था क्या? ओहो, तो ये एक्चुअली आप कर लो type five. Okay, this is actually type five, ठीक है। तो चेंज कर लेना उसको, तो ये टाइप फाइव है। तो फिर मेरे ख्याल से सिक्स टाइप्स हो जाएंगे आपके टोटल। <laughs> ओके, टोटल टाइप्स हो जाएंगे सिक्स। तो ये टाइप फाइव है। अब इसमें भी एक शॉर्टकट है, देखो मतलब ये आई थिंक ये इस तरह के क्वेश्चन भी काफ़ी आते हैं, आपने देखे होंगे ना JEE Main में या एनटीए के बहुत सारे क्वेश्चंस आपने ऐसे देखे होंगे कि भाई मान लो एक पूरी सीक्वेंस गिवन है, उसमें से फिर उन्होंने क्या बोला कि इसका मीन गिवन है और एक ऑब्जर्वेशन गलती से हमने गलत ले लिया था तो उसको डिलीट कर दो और जो असली वाला ऑब्जर्वेशन है उसको ऐड कर दो और फिर नया मीन निकालो। समझ गए ना कि मतलब हम कैलकुलेशन कर रहे थे मीन का, लेकिन गलती से एक आधा एक, एक या दो नंबर हमने गलत ले लिए, लेकिन लेना चाहिए था कुछ और, है ना, सेवन की जगह इलेवन ले लिया। इस तरह के क्वेश्चन काफी आपने देखे होंगे, है ना, इस तरह के काफी सारे क्वेश्चन आपने देखे होंगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे करते हैं उसका भी एक डायरेक्ट शॉर्टकट है, तो मैं आपको सीधा शॉर्टकट ही बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली आपको क्या करना पड़ता है, average age of 25 teachers is 40 years, ठीक है। तो बेसिकली आपको एवरेज गिवन है, मीन का वैल्यू गिवन है 40, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं यहाँ पे, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस टोटल कितने ऑब्जर्वेशन है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आर 25, ठीक है, 25 टीचर्स आर देयर, उनका जो एवरेज है वो 40 इयर्स है, समझ गए ना। अच्छा, one teacher age sixty years left the group, अच्छा तो छोड़ दिया, and one teacher age X joins the group, ठीक है, देन द न्यू एवरेज, अच्छा समझ गए ना, न्यू एवरेज जो है that is equal to 39 years. तो ये आपको यहाँ पे फाइंड करना है। तो देखो इसमें शॉर्टकट क्या है, अगर आपको नया मीन निकालना है, okay, if you want to find out new mean that is equal to जो पुराना मीन है वो multiplied by number of observations, ठीक है। तो ये बेसिकली आ जाएगा सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस, समझ गए ना? मीन का फॉर्मूला क्या होता है? मीन का फॉर्मूला होता है sum of observations upon number of observations. तो इसको यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो ये mean into mean into number of observations. Okay, mean into number of observations is basically the sum. तो आपको ये डायरेक्टली यूज करना है। अब इसमें से जिन टीचर ने छोड़ दिया उनको माइनस कर दो। ओके, तो एक टीचर है वो 60 एज के है, उन्होंने छोड़ दिया, और जिसने ज्वाइन कर लिया उसको आप ऐड कर दो। शॉर्टकट समझ में आ रहा है? जिसने छोड़ दिया या जो भी ऑब्जर्वेशन आपने गलती से ले लिया था उसको माइनस कर दो, जो एक्चुअली लेना चाहिए था उसको ऐड कर दो, और नया जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है वो कितना है। एक ने छोड़ा, एक ने ज्वाइन किया, तो अभी भी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन सेम है क्या? अभी भी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन सेम है, तो अभी भी यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो है वो 25। तो ये आपका नया मीन आ जाएगा और वो आपको क्वेश्चन में गिवन है 39। तो बस यहाँ से x निकाल लो आप सिंपल। तो 40 into twenty five minus sixty plus x equal to thirty nine into twenty five आ जाएगा। तो यहाँ से x का वैल्यू आपको निकालना है, है ना, इसको इधर ले आना और इन दोनों को उधर भेज देना। तो minus thirty nine into twenty five this is equal to sixty minus x. तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये 25 कॉमन ले लो, तो ये 25 equal to sixty minus x, तो x equal to thirty five आ जाएगा। ओके, तो finally the answer is 35। चमक गया होगा, 35 आ जाएगा। तो इसका एक मैं चाहता हूं कि आप फॉर्मूला ही बना लो, है ना। ये जो शॉर्टकट है वो मैं आपको लिखवा देता हूं, तो आप यहाँ पे लिख लो कि अगर आपको नया मीन निकालना है, ओके, नया मीन इज इक्वल टू पुराना मीन मल्टीप्लाइड बाय पुराने number of observations. Number of observation भी चेंज हो सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है कि भाई एक टीचर ने छोड़ा और दो टीचर ने ज्वाइन कर लिया, या ऐसा भी हो सकता है कि तीन चार टीचर ने छोड़ दिया और चार पांच टीचर ने ज्वाइन कर लिया, मतलब समझ रहे हो ना, <laughs> ठीक है, इसको मतलब एग्जाम्पल है। <laughs> ओके, तो ये तो जितने भी लोगों ने छोड़ा है या जो भी गलत ऑब्जर्वेशन है वो आप हटा दो। ओके, जितने भी है वो एक है, दो है, तीन है, तो ये सारे गलत ऑब्जर्वेशंस आप इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो जितने भी है। तो मतलब बेसिकली क्या लिखा है यहाँ पे, आप एक्चुअली ऐसा मत लिखो, इधर लिख दो रॉन्ग ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। तो जो भी रॉन्ग ऑब्जर्वेशंस है उसको हटा दो और जो करेक्ट ऑब्जर्वेशन है उसको ऐड कर दो। ओके, करेक्ट ऑब्जर्वेशन को ऐड कर दो और नीचे एक्चुअली आपका आएगा the old, the new number of observations. Okay, अभी टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने हैं, समझ गए ना। इस तरह से बेसिकली आपका क्वेश्चन होगा। यस, इस तरह से आपका क्वेश्चन बेसिकली होगा। अच्छा, इसी क्वेश्चन में अगर मान लो ऐसा आता uh, कि नया मीन आपको निकालना है और 40 इंटू ट्वेंटी फाइव तो है ही, अगर मान लो दो टीचर ने छोड़ दिया एक टीचर है सिक्सटी और दूसरा टीचर है जिसने छोड़ दिया वो मान लो काफ़ी यंग है ट्वेंटी टू ऐसा, ठीक है। तो सिक्सटी ट्वेंटी टू और तीन टीचर ने ज्वाइन कर लिया, तो तीनों टीचर जिसने ज्वाइन किया वो फिफ्टी फिफ्टी वाले, ओके। तो ये ज्वाइन कर लिया और डिवाइडेड बाय, अब number of observations will change, तो दो ने छोड़ा तीन ने ज्वाइन किया, तो पहले कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन थे twenty five, twenty five minus two कर दो, दो ने छोड़ दिया तो बेसिकली ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में प्लस थ्री करना पड़ेगा, तो जो नया नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है दैट इज ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ से आपका न्यू मीन आएगा, समझ गए ना। मतलब जो भी रॉन्ग ऑब्जर्वेशन है उसको हटा दो और जो करेक्ट ऑब्जर्वेशन है उसको ऐड कर दो और divide by number of observation जो नए हैं, तो वहां से डायरेक्टली आपका आंसर आ जाएगा। चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो इसमें मतलब एग्जाम के टाइम पे दिमाग नहीं लगाना है, काफ़ी लोग इसी में मतलब कंफ्यूज रहते हैं कि अच्छा सर वो सम और ये वो ये सब नहीं करना है, सीधा आप ये लगाओ directly you will get the answer, समझ गए। तो सीधा सीधा आंसर आएगा। ओके, और देखते हैं, चलो एक और क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे मीन है, mean of the data of sixteen observation is sixteen. Okay, तो mean is sixteen, number of observation is sixteen. If one observation valued sixteen is deleted, okay, तो एक ऑब्जर्वेशन डिलीट कर दिया और तीन ऑब्जर्वेशन जो है, three new observations three four five are added. अरे तो समझ गए ना यार, खत्म क्वेश्चन। आपको नया मीन निकालना है, right. If you want to find out new mean, तो सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन, जो डिलीट किया वो भी सिक्सटीन और जो ऐड किया वो तीन तीन है, थ्री फोर फाइव, यस और नो, थ्री फोर फाइव आपने तीनों के तीनों इसमें ऐड कर देने हैं और डिवाइड बाई कितना होगा, डिवाइड बाई कितना होगा, डिवाइड बाई टोटल ऑब्जर्वेशन कितना है सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस टू हो जाएगा, तो दैट विल बी एटीन। समझ गए ना। तो आप इसको कैलकुलेट कर लेना, तो you will get the answer. तो ये कितना आएगा, इसको आप एक बार कैलकुलेट करके बता दो। फोर्टीन आ रहा है क्या? अच्छा, इसको कैलकुलेट करके फोर्टीन पॉइंट जीरो आ रहा है, एक बार चेक कर लो। तो बी आ रहा है ना पक्का, कैलकुलेशन चेक कर लेना, बट कॉन्सेप्ट समझ में आ गया क्या? Yes, concept is clear, simple है ना, सीधा देखो एक लाइन में आंसर। तो ये इस तरह के क्वेश्चन कर लोगे। और लास्ट, ओके, ये टाइप फाइव नहीं, ये टाइप सिक्स हो जाएगा फिर, तो एक टाइप एक्स्ट्रा है, मतलब बोनस बेसिकली, ठीक है, एक बोनस है। तो this is type six which is the use of binomial. एक एरिथमेटिक प्रोग्रेशन वाले क्वेश्चन थे, एक बाइनोमियल वाले। अब बाइनोमियल वाले जो क्वेश्चन है वो वैसे तो थोड़े कम ही पूछे जा रहे हैं, बट फिर भी मतलब ये भी एक अच्छा टाइप का क्वेश्चन है जो बेसिकली बन सकता है। इसमें बाइनोमियल और statistics को मिक्स कर सकते हैं।
बाइनोमियल और statistics को मिक्स करके एक क्वेश्चन बन सकता है। जैसे यहाँ पे आपको क्या गिवन है, एक डेटा गिवन है, और ये जो डेटा गिवन है उसमें आ, ये सारे जो है, okay, these are the observations. X is taking the values this 0 2 4 8 till 2n और उनके कॉरस्पॉन्डिंग फ्रीक्वेंसीज गिवन है। ओके, तो ये सारी क्या है, ये सारी फ्रीक्वेंसी है। मतलब आप समझ गए ना, एक एक्स आई है उसके कॉरस्पॉन्डिंग एफ आई है, तो एक्स आई है 2 4 0 2 4 8 इस तरह से है। ओके, 8 और लास्ट में है 2 एन, डॉट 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 लगा लो। और फ्रीक्वेंसीज क्या है, N C zero, N C one, यहाँ पे एन सी टू, यहाँ पे एन सी थ्री और लास्ट में एन सी एन। ये चमक गया। तो आपको क्या गिवन है, एक्स आई गिवन है, कॉरस्पॉन्डिंग फ्रीक्वेंसी गिवन है, आपको मीन निकालना है। तो मीन निकालने के लिए आपको पता ही है, मीन निकालने के लिए sigma F I X I upon sigma F I, यही होता है ना। तो बस इसको यूज कर लो। तो यहाँ पे sigma F I X I करोगे तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, तो ये आएगा zero into N C zero, okay, plus N C one into two आ जाएगा, plus N C two into two square आएगा ना, ये फोर का मतलब टू स्क्वायर, फिर ये टू क्यूब, और ऐसे आता जाएगा। लास्ट में क्या आएगा, लास्ट में आ जाएगा N C N two raise to N और अपॉन नीचे sum of frequencies, okay, sigma F I. Sigma F I का वैल्यू कितना होगा, N C zero plus N C one plus N C two, इन सबको ऐड करोगे so that is nothing but two raise to N. चमक गया होगा, यस और no. Sigma F I is basically इन सबको ऐड करना है, तो इन सबको ऐड करोगे तो टू रेस टू एन आएगा। अच्छा, ये ऊपर वाले में ये जीरो से मल्टीप्लाई हो गया तो बेसिकली ये जीरो बन गया ना, तो इसका वैल्यू आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। और इसका वैल्यू ये किसका एक्सपेंशन है, ध्यान से देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वन प्लस टू की पावर एन का एक्सपेंशन है। ओके, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे so this is nothing but one plus two की पावर एन का एक्सपेंशन है, बाइनोमियल का कॉन्सेप्ट चमक गया ना। लेकिन उसमें एक टर्म मिसिंग है, यहाँ पे N C zero into one होना चाहिए था, बट यहाँ पे गलती से N C zero into zero आ गया, तो ये एक्सपेंशन तो है बट एक टर्म मिसिंग है। तो बेसिकली ये बन जाएगा थ्री की power n minus one, okay, upon two raise to n. और मीन आपको क्वेश्चन में ये गिवन है, तो कंपेयर कर लो, seven twenty eight upon two raise to n, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो सेवन ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। ओके, सेवन ट्वेंटी नाइन मतलब एन का वैल्यू कितना, एन का वैल्यू सिक्स आ गया, <clears throat> समझ गया ना। तो ultimately you will get six, n is equal to six, चमका कि नहीं। तो बाइनोमियल को बहुत ही खूबसूरती के साथ यहाँ पे statistics के साथ मिक्स करते हुए एक क्वेश्चन, समझ गए। तो इस तरह के क्वेश्चन भी बेसिकली बन सकते हैं। Yes, so that is it. I think हमने टोटल सिक्स टाइप के क्वेश्चंस कवर कर लिए। अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस है जिसकी बेसिकली आप प्रैक्टिस करो। इनमें से कोई भी एक टाइप एक शिफ्ट में आएगा। टोटल शिफ्ट है छः, टोटल टाइप है छः, <laughs> समझ गए ना। तो कोई ना कोई एक टाइप का क्वेश्चन आपकी शिफ्ट में आने के चांसेस बिल्कुल है, ठीक है। तो I hope कि यार statistics का जो वन शॉट है उसको मैं एक्चुअली मतलब सोच रहा था कि यार काफ़ी शॉर्ट रखेंगे, है ना, बहुत लंबा करके भी कोई फ़ायदा है नहीं, इसीलिए शॉर्ट में वन शॉट एकदम हमने कवर कर लिया है। यस, आई होप कि सब लोगों को मज़ा आया होगा, है ना। तो डेफिनेटली अगर मज़ा आया है तो लाइक कर देना, इसको शेयर कर देना। अभी तो बहुत सारे बच्चे होंगे जो एक्चुअली statistics और जितने भी चैप्टर्स है उनका वन शॉट्स बेसिकली इधर उधर कहीं ना कहीं देख रहे होंगे, ठीक है। तो definitely it will be very important. अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पे हमने इसलिए सॉल्व करे ताकि आपकी वैरायटी की प्रैक्टिस हो जाए। अब एक एक टाइप में आप दस दस सवाल प्रैक्टिस करना चाहो तो आप खुद से कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली बट जो भी क्वेश्चन आएगा वो इनमें से ही या इसके आसपास ही कुछ ना कुछ बनेगा, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आपको अलग अलग टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं उसकी प्रैक्टिस करा दी। तो I think that is the best. इनमें से कोई भी एक टाइप आपके शिफ्ट में आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा यार बहुत सारे और भी आपको यहाँ पे वन शॉट्स मिल जाएंगे, okay, like sequence and series का है, क्वाड्रेटिक का है, फंक्शंस का है। बेसिकली इलेवेंथ के जितने भी चैप्टर्स है हर एक चैप्टर का वन शॉट मैंने कहीं ना कहीं तो लिया हुआ है, ठीक है। तो आपको यूट्यूब पे आप सर्च करोगे आपको मिल जाएगा ये सब। तो डेफिनेटली यार ये जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है उसके वन शॉट्स तो आपको देखना ही चाहिए। वन शॉट देखोगे तो क्या है कि प्रॉपर आपका रिविजन हो जाएगा और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। Okay, so you can save your time. जल्दी से आप किसी चैप्टर की थ्योरी को रिवाइज करना चाहते हो अलॉन्ग विद सम क्वेश्चंस, तो डेफिनेटली आप वन शॉट को प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। रेगुलर LECTURES देखो अगर आपको डिटेल में समझना है तो। आपके पास एक साल दो साल है, आराम से आप पढ़ाई कर रहे हो या आप अभी आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो तो you can see regular LECTURES। लेकिन आप रिविजन कर रहे हो तो one shots are the best. या फिर स्प्रिंट की एक सीरीज है, ओके, स्प्रिंट सीरीज को फॉलो करोगे तो उसमें ट्वेल्थ के जितने भी चैप्टर्स है वो सारे कवर कर रखे हैं। One shots is for eleventh standard के जितने भी चैप्टर्स है उनके वन शॉट्स है, ठीक है। तो डेफिनेटली मतलब आपका दोनों कवर हो जाएगा। यहाँ पे इलेवेंथ हो या ट्वेल्थ हो, सारे LECTURES के notes और along with notes DPPs are also there. तो actually if you are preparing for advance तो डीपीपीज को आप सॉल्व करो, वहां से आपको क्वेश्चंस की बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। उसके अलावा अगर आप अनअकैडमी प्लस पे आते हो तो वहां पे मैंने आपको बताया JEE advanced का जो बैच है वो हमने स्टार्ट कर दिया है। तो if your target is IIT Bombay है ना। If your target is very high तो डेफिनेटली आपको मेहनत उसके प्रपोर्शन में करनी पड़ेगी। आप सिंपल ऐसा नहीं बोल सकते कि सर मेरा टारगेट तो आईआईटी बॉम्बे है, बट आप मेहनत कर ही नहीं रहे हो या आप ज़्यादा फोकस कर रहे हो JEE Main पे and your target is actually JEE advance, ठीक है। तो ये मत करना, है ना। If your percentile is already good, अगर आपने अभी तो मार्क्स भी कैलकुलेट कर लिए होंगे, मार्क्स भी अगर ठीक ठाक आ रहे, if you are getting 90 percentile plus, तो डेफिनेटली आप यार JEE advanced की प्रिपरेशन एकदम फुल फ्लेज स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। JEE advanced का जो कोर्स है वो ऑलरेडी प्लस पे हमने स्टार्ट किया है, अभी ज़्यादा नहीं बट I think तीन चार लेक्चर हुए, ओके, तो तीन चार लेक्चर ही हुए एंड डेफिनेटली आप वहाँ से ज्वाइन करके कंटिन्यू कर सकते हो। बट ये जो कोर्स है it will be very very important. ये जो कोर्स है काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव होगा और इसमें क्वेश्चंस की काफ़ी सारी प्रैक्टिस कर रहे हैं। थ्योरी बहुत ही मिनिमम है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भर भर के है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में कर रहे हैं। हमारा टारगेट है कि हम जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको बहुत अच्छे से कर ले। तो डेफिनेटली ये एडवांस का जो कोर्स है उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो। एक तो ये है, दूसरा ये है कि एक, एक JEE Main के लिए भी बैच आपका आने वाला है from twenty third of March. Okay, twenty third of March है। उस बैच का नाम है all star batch. All star batch जो है that will be focusing for JEE Main. तो JEE Main की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप इसमें ज्वाइन कर सकते हो ऑल स्टार बैच में। इसमें भी बेसिकली हम पूरा सिलेबस कवर करने वाले, ठीक है, maths, physics, chemistry, entire syllabus will be covered by all the top educators. And definitely अगर आप, आपका टारगेट है अप्रैल या आपका टारगेट है मई, तो उसके लिए this course will be extremely helpful, ठीक है। तो इसमें आप ज्वाइन कर सकते हो, इसमें काफ़ी अच्छी खासी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। अनअकैडमी प्लस और अनअकैडमी ICONIC दो ऑप्शन आपके पास बेसिकली यहाँ पे रहता है। If you are going for plus तो उसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, तो you will get live classes, okay, weekly test series होती है, तो आप अपने आप को एनालाइज कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे ये गलती करते हैं कि लास्ट में जाके वो टेस्ट देना स्टार्ट करते हैं, बट मेरे ख्याल से यार ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको हर हफ्ते जितना भी आपने पढ़ लिया है उसकी टेस्टिंग तो करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि लास्ट में जाके हम टेस्ट देना स्टार्ट करेंगे। अगर आपने मान लो जो इलेवेंथ के बच्चे अभी ट्वेल्थ में जाएंगे तो आपने इलेवेंथ का सिलेबस थोड़ा बहुत तो पढ़ ही रखा है, है ना। आप ऐसा तो नहीं बोल सकते कि कंप्लीटली हमने इलेवेंथ में कुछ किया ही नहीं है। जितना भी आपने किया है लेकिन उसके टेस्ट तो आपको देने ही पड़ेंगे, ठीक है। इनफैक्ट अगर आपका इलेवेंथ उतना अच्छा नहीं भी हुआ है तो भी अभी आपके पास अपॉर्चुनिटी है, एक पूरा साल है, उसमें आप ट्वेल्थ को रिवाइज भी, ट्वेल्थ के LECTURES भी कर सकते हो और इलेवेंथ को रिवाइज भी कर सकते हो, ठीक है। तो दोनों पैरेलली किया जा सकता है। लास्ट ईयर भी यार बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिन्होंने ये बात प्रूव कर दी है, है ना। अभी उनकी JEE Main में काफ़ी अच्छी परसेंटाइल भी आ रही है, उन्होंने JEE advanced की प्रिपरेशन स्टार्ट भी कर दी है। तो एक साल में बिल्कुल हो सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा लेट करोगे तो यार बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए यार जो 2022 वाले बच्चे हैं ओके, JEE advanced 2022 जिनका टारगेट है उनके लिए भी यहाँ पे बैचेस हमने लॉन्च कर दिए, तो you can definitely join that also. बहुत जल्दी फुल फ्लेज आपका पूरा प्लान आ जाएगा, उसमें नेक्स्ट ईयर के जितने भी एडमिशन है वो भी स्टार्ट हो जाएंगे एंड उसके बैचेस वगैरह भी स्टार्ट हो जाएंगे, तो डेफिनेटली आप उसमें ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। लेकिन प्लस पे अगर आप आते हो तो आपको ये सारे फीचर्स मिलेंगे, live classes will be there, weekly test series होती है, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होते हैं जिसमें बेसिकली आप एनरोल कर सकते हो, किसी भी टीचर की क्लास में आप एनरोल कर सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। You can select any one teacher, जो भी आपके फेवरेट एजुकेटर है उनकी क्लास में आप जा सकते हो, you will get unlimited access to all the educators, ठीक है। तो डेफिनेटली आपको प्लस में ये सारे फीचर्स मिलते हैं। Iconic is the super set of plus, मतलब आइकॉनिक में आपको प्लस के सारे फीचर्स के साथ साथ आपको यहाँ पे एक Personal Coach भी असाइन किया जाता है। वो जो Personal Coach है उनकी ड्यूटी है कि वो टाइम टू टाइम आपको गाइड करेंगे, वो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा बेस्ट टाइम टेबल प्रिपेयर करके देंगे एंड बाई वीकली रिव्यूज भी होंगे। उस टाइम टेबल को आपने फॉलो किया कि नहीं, कितना आपको करना चाहिए था, कितना आपने किया है, आपका प्रोग्रेस कितना हो रहा है, तो एग्जैक्टली आपको और आपके पेरेंट्स को पता भी रहेगा कि यार आप कितना कर रहे हो और कितना करना चाहिए था, कहाँ पे लैग आ रहा है। ओके, एक्चुअली आपको यहाँ पे लीड लेना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों का बैकलॉग हो जाता है, बैकलॉग नहीं, आपको तो लीड लेना है, आपको तो जल्दी जल्दी चलना है, टीचर से भी आगे पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो यार ये बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Study planner, proper time table आप फॉलो करोगे, you will also get specialised notes, practice set, study material होता है, Expert Guidelines भी आपको मिलती है, बहुत सारे स्पेशलाइज्ड वर्कशॉप्स भी यहाँ पे ऑर्गेनाइज कर रहे हैं specially for iconic students, and also आपको टेस्ट का एनालिसिस वगैरह भी यहाँ पे मिलता है, ठीक है। तो डेफिनेटली यहाँ पे दोनों ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, आप किसी भी एक को सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो first of all you need to install Unacademy's learning app. इसको इंस्टॉल करने के बाद you need to go to plus section. यहाँ पे आपको अपना गोल सिलेक्ट करना है, IIT JEE NEET जो भी आपका गोल है उसको सिलेक्ट करके you need to click on get subscription. अब यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस आएंगे, है ना, तो जो भी आपका टारगेट एग्जाम है, टारगेट ईयर है, उसके हिसाब से आप कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने आपको I think बता दिया था कि जो तीन महीने का सब्सक्रिप्शन है उसके ऊपर एक अभी रिसेंटली ऑफर भी लॉन्च किया है कि अगर आप तीन महीने का लेते हो तो एक महीने का फ्री है, ठीक है। तो उसको भी अवेल कर सकते हो एंड बेसिकली उसको अवेल करने के लिए इस कोड को भी आप वहां पे एंटर कर सकते हो। NV live is the code, इसको एंटर करोगे तो you will get discount also, plus आपका जो ऑफर है वो भी एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो तीन महीने का इसलिए क्योंकि यहाँ पे आप JEE एडवांस तक आपका दोनों कवर हो जाएगा, बेसिकली JEE मेन तक आप JEE मेन कर सकते हो, उसके बाद बोर्ड एग्जाम भी है, बोर्ड एग्जाम के साथ साथ फिर उसके बाद JEE एडवांस भी आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो JEE मेन के लिए कोर्स ऑलरेडी ट्वेंटी थर्ड से आने वाला है, JEE एडवांस का कोर्स आपका ऑलरेडी चल रहा है, दोनों में आप चाहो तो दोनों में एनरोल कर लो। अगर आपका सिंगल फोकस है तो आप सिंगल जो भी एग्जाम के लिए फोकस कर रहे हो आप उसमें भी एनरोल कर सकते हो, ठीक है। So I hope this is clear. This is the offer जिसमें आपको तीन महीने के साथ एक महीना फ्री है। ऑल स्टार बैच है फॉर JEE Main जो ट्वेंटी थर्ड मार्च से स्टार्ट होने वाला है, एंड इसमें और भी बहुत सारे टीचर्स है, ठीक है। So this is the code, इसको यूज करो। इसके साथ साथ बहुत सारी स्पेशल क्लासेस भी है, तो स्पेशल क्लासेस में भी मैंने बहुत सारे वन शॉट्स ले रखे हैं, लाइक मैथमेटिकल रीजनिंग का वन शॉट है, कॉम्प्लेक्स नंबर का वन शॉट है, ठीक है, इवन लीनियर प्रोग्रामिंग का भी वन शॉट ले रखा है मैंने। अभी इस बार JEE Main में लीनियर प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन आ गया था, अनएक्सपेक्टेड था बट आ तो गया था। तो लीनियर प्रोग्रामिंग का भी वन शॉट आप जाके देख सकते हो। स्पेशल क्लास में ये आपको सारे के सारे वन शॉट्स जो है वो एक जगह मिल जाएंगे, ठीक है। तो सारे वन शॉट्स यहाँ पे स्पेशल क्लासेस में भी आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। स्पेशल क्लासेस Unacademy के ऐप पे होती है, it is completely free, but उसको अनलॉक करने के लिए आपको शायद एक कोड मांगेंगे, you can enter the code NV live, ठीक है। चलो, और तो कोई किसी को डाउट नहीं है? Hello sir, I am a big fan of you. अरे थैंक यू सो मच, <laughs> ठीक है। April attempt toughest level of maths. April attempt में ऐसा कुछ नहीं है कि मैथ्स टफ आएगा। देखो मतलब आ, मार्च में थोड़ा सा टफ आया था, थोड़ा लेंदी भी आप बोल सकते हो, टफ भी, लेकिन ऐसा जनरलाइज मत करो कि मतलब धीरे धीरे ये टफ हो रहा है। कुछ लोग ऐसे भी जनरलाइज करते हैं कि जो लास्ट वाला शिफ्ट आता है वो हमेशा टफ आता है, या फिर धीरे धीरे डिफिकल्टी लेवल बढ़ रहा है। ऐसा कुछ जनरलाइज करना नहीं चाहिए मेरे ख्याल से। अगर आसान आएगा तो बेसिकली वो तो ऑटोमेटिकली कट ऑफ उसका हाई जाएगा, तो जनरली कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। अगर टफ आएगा तो कट ऑफ लो जाएगा, तो अल्टीमेटली आपकी जो परसेंटाइल है it will take care of itself, है ना, और नॉर्मलाइज हो जाएगा। अगर टफ है या ईजी है, उस गेम में अपने को बेसिकली पढ़ना ही नहीं चाहिए यार। अपने को तो ये बात करनी चाहिए कि सर हम मैक्सिमम मार्क्स कैसे ला सकते हैं, हम मैक्सिमम अपना बेस्ट कैसे दे सकते हैं, कि ईजी पेपर आएगा तो स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, टफ पेपर आएगा तो स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, ठीक है। ईजी पेपर आएगा तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करना है, तो आपको स्पीड पे ज़्यादा फोकस करना है। अगर टफ पेपर आएगा तो आप अगर 50% क्वेश्चंस भी अच्छे से सही करके आ जाओगे तो भी आपकी परसेंटाइल बहुत अच्छी बन जाएगी, ठीक है। 50 टू 60% क्वेश्चन करो, आपकी बहुत 99 प्लस परसेंटाइल आपकी बन जाएगी, ठीक है। तो अगर टफ पेपर आता है तो मतलब सारे क्वेश्चन आपको थोड़ी करना है। जो टफ पेपर में भी बहुत सारे आसान आसान क्वेश्चन थे, अगर आपने पेपर डिस्कशंस देखे हैं, है ना, डेफिनेटली अगर आपने पेपर डिस्कशन नहीं देखे तो उसको देख लेना, उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस बेसिकली मैंने यहाँ पे शॉर्टकट से एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है, ठीक है। तो पेपर डिस्कशन जो मार्च अटेम्प्ट के हुए थे उसको भी आप एक बार गो थ्रू कर सकते हो। एंड बेसिकली देखो क्वेश्चन रिपीट करने के चांसेस भी है, तो जो 2020 में क्वेश्चंस आए थे या फिर जो मार्च और फेब में क्वेश्चंस आए थे वो सेम टू सेम क्वेश्चंस आपको अगले शिफ्ट में भी दिख जाएगा, अप्रैल में भी आपको दिख जाएगा।
समझ रहे हो? तो रिपीट करने के चांसेस भी होते हैं, तो डेफिनेटली आपको वो क्वेश्चंस तो बहुत अच्छी तरह से मास्टर कर लेने चाहिए, है ना। उसके अलावा अगर आपके पास टाइम बचता है तो और आप 2019 के करो, 2020 वाले कर लो सारे के सारे, 2018 के कर लो, और अगर टाइम है तो एनटीए के जो ऐप पे है वो क्वेश्चंस भी आप ट्राई कर सकते हो। तो क्वेश्चंस तो अनलिमिटेड है, बट आपको यहाँ पे टाइम आपके पास कितना है उसके हिसाब से कैलकुलेट करके क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, ठीक है। तो I hope I have answered your question. And one shot of trigonometry है वो, one shot of trigonometry is also there in special class, अगर किसी को देखना है तो देख लो। और ट्रिग्नोमेट्री बहुत सारे वन शॉट्स है, एक बार आप जाके स्पेशल क्लास को एक्सप्लोर करो यार, ठीक है। एक्सप्लोर करोगे तो वहां पे बहुत सारा मटेरियल ऑलरेडी पड़ा हुआ है, एनवी लाइव कोड को यूज करके उसको अनलॉक कर लेना, दैट्स इट, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगली क्लास में। अगली क्लास में आ, और, और एक आधा चैप्टर जो है उसकी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो डेफिनेटली आपकी प्रिपरेशन रुकनी नहीं चाहिए एंड JEE एडवांस में फोड़ना है, ठीक है। एडवांस की प्रिपरेशन भी बहुत जल्दी हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं, तो डेफिनेटली है ना, मिल के मचाएंगे। That's it, let's crack it and good bye.